लिखते लिखते ज़ुमर ने सर उठाया, उसे देखकर वो चौंकी। अहमद शफ़ी अबरू उठाकर कदरे ताज्जुब से उसे देखा, फिर कलम बंद करके कुर्सी के पीछे को टेक लगाई। सर के खम से आने का इशारा किया। वो मुतज़ब्ज़िब से अंदर दाखिल हुआ और सलाम किया। थूक निकल कर खुश्क गला तर किया। उसके ऐन सामने आ खड़ा हुआ।
मैं आपको शादी की मुबारक देने आया था और साथ में एक पुरानी गलतफहमी भी दूर करना थी।
वो खामोशी मगर नरमी से उसको देखती रही।
वो जाली मुखबरी जो मैंने की थी वो मुझे आपके पास जाकर नहीं करनी थी। गाजी ने मुझे बसीरत साहब के पास भेजा था, वो नहीं थे तो मैंने आपको बता दिया। ये मेरी गलती थी, उसको तो पता नहीं था कि मैं इस तरह कर दूंगा।
सांस रोके अहमद ने रुककर उसका चेहरा देखा। वो चुपचाप उसे देखती रही, फिर उसी पुरसुकून और नरम अंदाज से बोली, मुझे पता है। अहमद के सारे तसव्वुरात भग से उड़ गए।
जी।
वो बेयकीनी से उसे देखने लगा।
आपको कैसे पता?
मुझसे ही तो आपने पूछा था बसीरत साहब का, वो नहीं थे तो आपने मुझे बता दिया, मैं समझ गई थी। अहमद तेज़ी से दो कदम आगे आया।
मतलब कि आप जानती हैं सब, तो फिर आप गाजी से खफा क्यों हैं?
क्योंकि उससे मुझे इस्तेमाल करके जेल तोड़नी चाहिए। हल्के से कंधे उचकाकर उसी सुकून से बोली। अहमद उलझन से रुककर उसे देखने लगा।
मगर अभी आपने कहा कि आपको मालूम है कि वो मेरी गलती थी तो?
ज़ुमर चंद सानिये उसे देखती रही, फिर गहरी सांस लेकर कुर्सी की तरफ इशारा किया। बैठिए अहमद। इतनी इज्जत, कोई और वक्त होता तो वो सोचता, मगर अभी वो फ़ौरन उसे कुर्सी संभाल कर बैठा। आगे को हुए बेचैनी से उसे देखा। आपके अंदाज से लगता है कि आप हमारी शादी के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। मैं अपने ज़ाती मामला यूँ डिस्कस नहीं करती, मगर चूँकि मौज़ू आपने छेड़ा है और इससे आपका ताल्लुक़ भी है, इसलिए मुझे बताइए, उस रोज़ क्या तारीख थी जब आप मेरे पास जाली मुखबरी लेकर आए थे?
आ, पता नहीं।
वो गड़बड़ाया। उस रोज़ सोलह तारीख थी। क्या आपको याद है कि उसके बाद फारिस से मिलने में किस दिन जेल आई थी?
यकीन कीजिए, जेल में मुझे कैलेंडर नहीं दिया गया था। गो के ये मेरे प्रिजन राइट्स के खिलाफ था, मगर
इक्कीस मैं इक्कीस तारीख को दोबारा जेल आई थी और मैंने फारिस को बहुत सुनाई थी, यानी चार दिन बाद। ठीक?
जी ठीक।
वो तवज्जो से सुन रहा था। आपने किस दिन बताया फारिस को कि ये मुखबरी आपने मेरे सामने की है?
उसी दिन सोलह तारीख को जाते साथ ही बता दिया। बहुत गुस्सा हुआ मुझ पे। उससे कहा कि वो आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहता था और
जोश से बोलते बोलते वो रुका। ज़ुमर उदासी से मुस्कुराई। और फिर फारिस से क्या किया अहमद? और अहमद को लगा उसके मुंह पे चाबक दे मारा गया हो। वो हवनकों की तरह ज़ुमर की शक्ल देखने लगा। फिर उससे गायब दिमागी से दोहराया, आप मुझे ये बताने आए हैं कि वो बेकसूर है क्योंकि उससे कुछ नहीं किया। मैं आपको बताती हूँ, वह कसूरवार है क्योंकि उससे कुछ नहीं किया।
अहमर बस चल सा उसे देखे गया कि वो फारिस की हिमायत में इतना अंधा हो गया था कि उसे सामने की बात नज़र नहीं आई। सोलह तारीख को आपने उसे बताया कि आपने मुझे सवाल किया है। मुझे अंदाज़ा था ये बात आप उसे जाते ही साथ ही बताएंगे। फिर आगे मैं आपको बताती हूँ कि क्या हुआ। वो ताहम्मुल से कह रही थी। वो आप पे खफा हुआ, गुस्सा हुआ और फिर वो चुप हो गया। उससे कुछ नहीं किया। मैंने उसे चार दिन दिए। अंगूठा बंद करके उंगलियां दिखाई। चार दिन ताकि वो अपनी गलती को दुरुस्त कर ले। मुझे यकीन था ये सिर्फ एक गलती है। अठारह तारीख को उसे जुडिशल रिमांड की तौसीक के लिए अदालत लाया गया। कॉरिडोर में मैंने उसे गुजरते हुए देखा। अभी चंद रोज़ पहले ही तो उसने मुझे वहाँ रोक कर कहा था कि वो बेगुनाह है, मगर अठारह तारीख को मुझे देखकर खामोशी से गुजर गया। मैं इंतज़ार करती रही, एक दफ़ा वो कहते ये अहमर की गलती थी, हम आपको इस्तेमाल नहीं कर सकते, मगर उसने प्लान जारी रखा। उसने प्लान जारी रखा। अहमर अहमर बिल्कुल लाजवाब सा होकर उसे देख रहा था। ये वो वक्त था जब मैंने ढाई साल तक उसकी बात नहीं सुनी, क्योंकि मुझे डर था मैं उसे माफ़ कर दूंगी, और जब वो मेरे सामने आया तो मैंने शायद उसे माफ़ कर भी दिया था। मैं उसके केस की खुद तहकीक करने जा रही थी। मैं सब कुछ अपने हाथ लेना चाहती थी। मेरा दिमाग कहता था वो इतने गवाह जिन्होंने उसे गन लेकर होटल के कमरे में जाते देखा है, जिन्होंने उसे अपने भाई के हॉस्टल के कमरे से रात को निकलते देखा है, वो सब सच कह रहे हैं। मगर दिल कहता था मैं उसे एक चांस और दूं, और मैंने दिया। अहमर साहब, मैंने उसको चार दिन दिए कि वो अपनी गलती दुरुस्त कर ले। ठीक है, उसे नहीं पता था, मगर जब पता चल गया तब क्या किया उसने? क्या मुझे बताया कि रॉयट्स नहीं जेल तोड़ने जा रहे हैं? क्या सोचा कि फ़रार के बाद मेरा क्या बनेगा? मैं एक औरत हूँ, एक औरत के साथ ये पूरी कचहरी क्या करेगी? उसको मालूम था सब, मगर उसने कुछ नहीं किया। उस दिन मैंने हमेशा के लिए फारिस पे एतबार करना छोड़ दिया था। अब मुझे उस पर एतबार ही नहीं रहा। फिर भी जब मैं उसके पास गई तो उससे कहा कि तुमने अपने साइड किक अहमर के अबरू भींचे को मेरे पास भेजा, तो ये कहते हुए भी मेरी ख्वाहिश थी कि वो कह दे मुझे तो नहीं पता, मैंने तो कुछ और कहा था, मगर उससे पलक तक नहीं झपकी। यानी वो जानता था कि आप मुझे कह आए हैं और उससे कुछ नहीं किया, माफ़ी भी नहीं मांगी। अहमर, क्या उससे मांगनी नहीं चाहिए थी? अहमर का सर खुद बहुत अस्वात में हिला।
उसने शायद इसलिए।
वो ठहर गया। सारी दलीलें ख़त्म हो गई। बेबसी से उससे ज़ुमर को देखा।
यहाँ उसका कसूर है मगर उसने वो कत्ल नहीं किए।
वो निगाहें ज़ुमर के चेहरे से हटा नहीं पा रहा था जो पुरसुकून से बैठी थी। उसकी आंखों में उदासी थी मगर इत्मीनान भी था।
जब आपका एक धोखा सामने आ जाए तो आपके सारे सच मशकूक हो जाते हैं। और ये मत कहिए कि उससे वो कत्ल नहीं किए। आपके चेहरे पे लिखा है कि आपको खुद भी यकीन नहीं कि वो बेगुनाह था। अहमद ने आहिस्ता से सर हिला दिया।
मुझे नहीं पता वो बेगुनाह है या नहीं। उसके खिलाफ इतने सबूत हैं कि अगर सोचूं तो वो कातिल लगता है, मगर वो मेरा दोस्त है, मुझे उसकी हर बात ठीक लगती है। I am sorry, हमने बहुत गलत किया।
खफ़त से गर्दन कतरे झुका कर वो बोला, मुझे आपकी मोहब्बत से फ़र्क नहीं पड़ता, आप मेरे कुछ नहीं लगते। नरमी से कंधे उचका कर वो बोली तो उसे देख कर रह गया, फिर उठ गया।
अगर आपको कभी ये मालूम हुआ कि वो बेगुनाह है और उसे फंसाया गया है तो आप क्या करेंगी?
वो बेगुनाह नहीं है, कम अज़ कम मुझे इस पे अब यकीन नहीं आता।
मैं दोबारा आपसे माज़रत करता हूँ।
उसका ऑफिस छोड़ने से पहले अहमद ने फिर से कहा था। ज़ुमर ने सर को बस खम दिया, मगर वो जानता था उससे माज़रत कबूल नहीं की थी। लर्जिशों से मावरा तू भी नहीं मैं भी नहीं, दोनों इंसान हैं, खुदा तू भी नहीं मैं भी नहीं। अहमद अपने किचन के ऊंचे स्टूल पे सोच में गुम बैठा था जब दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, फिर भारी कदम करीब आते सुनाई दिए।
क्यों बुलाया है?
फारिस बेनियाजी से पूछता साथ वाले स्टूल पे बैठा, कोने काउंटर पे रख ली और गर्दन मोड़कर उसे देखने लगा जो आंखें छोटी करके सामने किसी गैर मराए नुक्ते को देख रहा था।
ए हेलो।
फारिस ने उसके चेहरे के आगे चुटकी बजाई, वो चौंका नहीं, बस आहिस्ता से गर्दन मोड़कर उसे देखा।
आज कुछ चेहरे किया था किसी काम से, मैडम जुमर से मुलाकात हुई। फिर
फारिस से चौंक कर उसे देखा, वो सामने देख रहा था।
यार हमने एक लड़की को इस्तेमाल करके जेल तोड़नी चाहिए, लानत है हमारे ऊपर।
वो पहले कदरे हैरान हुआ, फिर नागवारी से लब खींच लिए, चेहरा मोड़कर सामने देखने लगा।
ये किस्सा क्यों दोहरा रहे हो? हमने एक लड़की को इस्तेमाल किया यार।
वो सख्त पुरमलाल था।
एक मिनट, मैंने तुम्हें दूसरे वकील के लिए पैगाम दिया था, ये तुम्हारी गलती थी।
हफीज़ उससे बात काटी।
और फिर तुमने क्या किया?
वो भी उतनी ही दुरुस्ती से उसका चेहरा देखते हुए बोला,
तुमने मेरी गलती को ठीक किया। मुझे एक दफ़ा भी कहा कि जाकर उसको सब बता देते हैं। तुम्हें पता था कैसे मुखबरी पे कार्रवाई के बाद अगर हम फरार हो गए तो उसके साथ क्या होगा, मगर तुमने सब कुछ चलने दिया। ऐसे जाहिर मत करो जैसे तुमने कुछ नहीं किया।
वो बरहम हुआ।
मगर मैं उसका कुछ नहीं लगता था गाजी। तुम्हें कम अज़ कम तुम्हें प्लान जारी नहीं रखना चाहिए था, और फिर बाद में तुम्हें उससे माफ़ी भी मांगनी चाहिए थी। वो कत्ल तुमने नहीं किए होंगे, तुम बेकसूर होगे, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि तुम ज़िंदगी में हर मामले में बेकसूर हो। तुमने वाकई उसको इस्तेमाल करने की कोशिश की।
संजीदगी से वो कह रहा था। फारिस सने अबरू के साथ चेहरा मोड़े सामने देखता रहा। चंद पल एक शदीद तनाव की कैफियत में खामोश गुजरे, फिर वो उसी हफीज़ से बोला,
मैं क्यों माफ़ी मांगता? मैंने उस पर गोली नहीं चलाई थी।
अहमद ने फ़ौरन इस बात में सर हिलाया।
बिल्कुल, तुमने उस पर गोली नहीं चलाई, तुमने उसका दिल तोड़ा है। मुझसे पूछो तो ये ज़्यादा बड़ा गुनाह है।
मलामती अंदाज से कहकर उठ गया और घूमकर लॉन्च की सिमत आया और मेज़ पर रखा मोबाइल उठाकर बटन दबाने लगा। चंद लम्हे उस इजहार लाताल्लुकी की नज़र हो गए। फारिस अभी तक ऊंचे स्टूल पे बैठा हफी से सामने देख रहा था। अहमर उसकी पुश्त पे था। जब वो मज़ीद कुछ न बोला तो फारिस से गहरी सांस ली।
मुझे पता है, मैंने उसे इस्तेमाल करने की कोशिश की, मैं खुद गर्ज हो गया था।
फिर वो गोया उकता कर पीछे घूमा।
मैं ढाई साल से जेल में बंद था, मेरे पास कोई दूसरा रास्ता। ओ प्लीज़, कोई वजाहत मत देना, किसी का दिल तोड़ने की कोई वजाहत नहीं होती।
मोबाइल जेब में रखते अहमद ने चाबियों का गुच्छा उठाया और राहदारी की सिमत बढ़ गया।
अगर तुम्हें खुद जाना था तो क्यों बुलाया मुझे?
उससे बेजारी से पुकारा।
ये बताने के लिए कि मैं आज के बाद चुड़ैल को चुड़ैल नहीं कहूँगा। दरअसल आज मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो इतनी बुरी नहीं है जितनी कोर्ट में मुझे लगा करती थी। और हाँ,
दरवाज़ा खोलते खोलते वो रुका, मुड़कर संजीदगी से दूर बैठे फारिस को देखा।
मेरा ख्याल है वो जो तुम्हारे साथ कर रही है तुम वो डिज़र्व करते हो।
फिर अलविदाई अंदाज से हाथ हिलाया और बाहर निकलकर दरवाज़ा बंद कर दिया।
बदतमीज़।
पहले से ख़राब मूड स्टेपनी ने मज़ीद ख़राब कर दिया था। वो स्टूल धकेलता खुद भी जाने के लिए उठा और ये तभी था जब नुदरत का फ़ोन आया।
मैंने जुमर को कॉल की थी, उससे बताया वो ऑफिस में है, तुम दोनों यूं करो दोपहर में हमारी तरफ आ जाओ। saadi सुबह कहकर गया था कि शाम को रेस्टोरेंट से कस्टमर्स के लिए बंद करके बारबेक्यू करेंगे। शाम को hashim ने खाने पे बुलाया है। मैंने जुमर से बात कर ली है, वो कह रही है hashim से माजरत कर लेगी, तुम भी आ जाओ।
और नुदरत उछलत में फ़ोन काट गई। फारिस से बेजारी से मोबाइल को तका।
अगर hashim से माजरत करनी ही थी तो मेरे सामने हाँ करने की क्या ज़रूरत थी।
बेहद बुरे मूड में वो वहाँ से निकला था। सांस रोके खड़ा था। मलकुल मौत सामना दीप को हवा का था। छोटे बागीचे वाले घर के लॉन्च को कूलर ने ठंड बख्श रखी थी। खाने के बर्तन उठाए जा चुके थे। नुदरत खुशी खुशी जुमर को कुछ बता रही थी जो सोफे पे बैठी नरमी से मुस्कुराती उनको देख रही थी। खाना करीब में पैर ऊपर करके बैठी डाइजेस्ट पढ़ते हुए नाखून चबा रही थी।
फारिस को देखो, आया ही नहीं, कब से फ़ोन किया था उसे।
नुदरत ने घड़ी देखते हुए कदरे हफ्की से कहा। जुमर बादिक्कत मुस्कुरा पाई। saadi कब आएगा? मौजू तब्दील किया।
पता नहीं, आज किसी काम से गया था, शायद देर हो जाए।
और ऐन उसी वक्त बैरूनी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। उन तीनों ने बेख्तियार उस तरफ देखा। वो शायद तेज़ी से अंदर आया था, इसलिए अगले ही लम्हे राहदारी अबूर करके चौखट पे आन रुका। कोट पहना हुआ था मगर टाई ढीली थी। बाल कदरे बिखर चुके थे और धूप की तमाशे से चेहरा तमतमाया हुआ लग रहा था। माथे पे पसीना भी था, मगर ये उसका हुलिया नहीं कुछ और था जिसके बायस वो सब उसको देखने लगे।
जारहाना अंदाज और आंखों में दबा गुस्सा। ज़ुमर को देखकर वो चौखट पे थमा। सुर्ख गुस्सीली आंखों से हाना को देखा, गर्दन तिरछी करके इशारा किया।
बात सुनो मेरी।
न सलाम न कुछ। हनीन के रसाला पकड़े हाथ नम होने लगे, चेहरा बेरंग हुआ। भाई को पता चल गया। हाना डेढ़ बरस की मेहनत के बाद भी अपना एतबार खोने से नहीं बचा सकी। सब इकारत गया, उसका दिल डूबने लगा। ज़ुमर की नज़रों ने saadi से हनीन के चेहरे तक का सफ़र किया, जो एकदम परेशान नजर आने लगी। saadi कहकर रुका नहीं, मुड़ गया। हाना मरे मरे कदमों से उठी और उसके पीछे गई।
saadi,
नुसरत ने फिक्रमंदी से पुकारा, मगर उससे नहीं सुना। वो कमरे में आया, कोट उतार कर कुर्सी पे डाला और पलटा तो हाना उंगलियां मरोड़ती उसके सामने आकर खड़ी हुई। saadi ने दरवाज़ा पाँव से धकेल कर बंद किया और उसकी जानिब घूमा। दरवाज़ा चौखट से अभी चार इंच दूर था जब बाहर से ज़ुमर ने हैंडल थाम लिया। ज़रा सी तर्ज बाकी रह गई।
तुम्हारे आखिरी पेपर में जो लॉ स्कूल में था, क्या हुआ था? हाँ, क्या हुआ था?
वो तैश से उसे घूरते दो कदम मज़ीद करीब आया। हाना ने डरते डरते पलकें उठाई। आपको किसने बताया?
हनीन, मैंने तुम्हें रख कर थप्पड़ मारना है अगर तुमने मुझे सीधी तरह पूरी बात ना बताई तो। तुम चीटिंग करते हुए पकड़ी गई थी और तुमने hashim को बुलाया था। हाँ।
हनीन की saadi का चेहरा तकती आंखें नम हुई। ज़रा सा असबात में सर हिलाया। saadi के कदमों तले ज़मीन से रखने लगी। hashim सही कह रहा था, उसके कान सुर्ख हुए।
तुम्हारा भाई मर गया था जो उस घटिया आदमी को बुलाया तुमने।
वो बेहद गम और गुस्से से धाड़ा था।
तुम्हें क्या प्रॉब्लम है इस बात से?
ज़ुमर ठंडे अंदाज से कहती अंदर दाखिल हुई। हना ने नम आंखों से चौंक कर उसे देखा। वो हनीन के सामने आ खड़ी हुई, saadi के मुकाबिल।
ज़ुमर, मैं अपनी बहन से बात कर रहा हूँ, आप दरमियान में मत आए।
उसने गुस्से को ज़ब्त करते बामुश्किल लिहाज किया। वो सीने पे बाजू लपेटे वहीं खड़ी रही, हिली भी नहीं।
मगर मैं तुमसे बात कर रही हूँ। hashim को बुलाने के लिए मैंने कहा था इससे, इससे पहला फ़ोन मुझे किया था।
saadi की आंखों में देखकर उसी सुकून से बोली। हनीन का दिल धक से रह गया।
मुझे पता है आप झूठ बोल रही हैं, आपको इस बात का इल्म भी नहीं था।
वो उतने ही गुस्से से बोला,
शायद तुम भूल गए हो कि मैं तुमसे आठ साल बड़ी हूँ। इससे पहली बात, मुझसे ज़रा तमीज़ से बात करो। दूसरा ये कि मुझे तुमसे झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। मेरा फ़ोन रिकॉर्ड चेक कर लो बेशक।
saadi के तने कंधे कतरे ढीले पड़े, मगर गुस्सा भरी आंखों में शकूक और शुबहात लिए वो ज़ुमर को देखता रहा।
अच्छा, अगर आपको ये बात पता थी तो क्या नाम है उस वकील का जो उस लॉ कॉलेज का मुंतज़िम है और जिससे hashim भाई ने बात करके इसको
गुस्सेली नज़र हनीन पे डाली।
इस मसले से निकलवाया था?
Raja Abdul Basit, member high court bar, क्या घर का एड्रेस भी दूँ उनका? वो इतनी बरहमी से बोली कि saadi की आंखों में उलझन उभरी। बारी बारी उन दोनों के चेहरे देखे।
अगर हनीन ने आपको कॉल किया था तो आप खुद क्यों नहीं गई? hashim को क्यों इन्वॉल्व किया मेरे घर के मामले में?
वो अब भी मशकूक था और गुस्सा फिर से चढ़ने लगा। क्योंकि मैं दिन में पच्चीस काम करके देती हूँ उसके, दो चार वो कर देगा तो एहसान नहीं करेगा। वो हफीज़ से कह रही थी, उस वकील से मेरे ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, उसके ग्रुप को वोट नहीं दिया था मैंने, दूसरे भी कई मसाइल है मेरे साथ। मैं जाती तो मसला मज़ीद बिगड़ता, इसलिए मैंने हाना से कहा कि hashim को कॉल करती हूँ। मेरे करने से पहले हाना ने कॉल कर ली और वो पहुँच भी गया। तुम्हें क्या प्रॉब्लम है इस सबसे?
तुमने
saadi के चेहरे पे इश्तिआल उभरा, उंगली उठाकर संगीन अंदाज से पूछा,
तुमने चीटिंग की थी या नहीं?
और ये वो सवाल था जिसका जवाब ज़ुमर को भी मालूम नहीं था। सो वो उसी इत्मीनान से हनीन की तरफ घूमी। बोलो भी हनीन, अपनी पोजीशन क्लियर करो, खा नहीं जाएगा वो तुम्हें। और हनीन जो इस वक्त मुख्तलिफ़ कैफियत का शिकार हो रही थी, उसका दिल भर आया, आंखों से आंसू टिप टिप गिरने लगे। मैंने चीटिंग नहीं की थी, पिछली लड़की ने टिशू में नकल लिख कर मुझे दी कि अगली को दूँ। वो टिशू मेरा ना था, ना मैंने कुछ पढ़ा उसमें, मैंने तो सिर्फ टिशू पास किया था। मुम्तहिन ने मुझे देखा और दूसरों को नहीं, बस मुझे उठा दिया और फिर वो सारा वाक़या वासिया वासिया बताने लगी।
तुम्हें पता था उस टिश्यू में क्या लिखा है?
वो सख्ती से पूछ रहा था और एक यही नुक्ता था जहाँ पहुँच कर पिछले दो हफ्ते से हनीन का दिल टूटता था। मुझे पता था मगर, और saadi ने बेसारी से सर झटका।
तुम्हें पता था और फिर भी तुमने टिश्यू आगे पास किया। तुमने उनकी अनाहत की, तुम उनकी चीटिंग में शरीक बनी।
नफी में सर हिलाते उससे गुस्से और सदमे से हाना को देखा जिसके आंसू मज़ीद तेज़ी से गिरने लगे थे।
तुमने मुझसे वादा किया था हनीन।
अच्छा, अगर तुम इसकी जगह होते तो क्या करते? ज़ुमर ने उसकी तवज्जो हनीन से हटाई।
मैं उसी वक्त खड़ा होकर वो टिश्यू मुत्तहमीन के हवाले कर देता। आने थे जुर्म जुर्म के बराबर ही होती है।
तुम ऐसा कर भी सकते हो क्योंकि तुम्हारे साथ कमरे इम्तिहान में लड़के होते जो थाने चले जाएं, पर्चा कट जाए और तीन साल इम्तिहान न दे सकें तो कई क़यामत नहीं आती। मगर हाना के साथ लड़कियां थीं और उनकी इज्जत अगर खाक में मिले तो पूरा ख़ानदान तबाह होता है। saadi, क्या ये उन दो लड़कियों की गलती की इतनी बड़ी सज़ा दे देती? वो तेज़ सहजे में उससे मुखातिब थी। saadi आंखों में बेपनाह भरमी थी। saadi के माथे की तेवरियाँ कदरे ढीले पड़ी मगर पूरी तरह नहीं।
और अब क्या होगा? वो वकील इस चीज़ को अब भी इस्तेमाल कर सकता है।
तुम्हें लगता है मैं उसे ये करने दूंगी? उससे उल्टा हैरत से saadi को पूछा। कोई बहुत सा था जो saadi के दिल से सिरकने लगा। वो रुख मोड़ कर गहरे सांस लेता खुद को कंपोज करने लगा। हाना फिक्रमंदी से बारी बारी दोनों का चेहरा देखती। उसका सांस अभी तक अटका था।
मुझे क्यों नहीं बताया? हाँ,
उससे मलामती नज़रों का रुख ज़ुमर की तरफ किया। तुम्हें बताती ताकि तुम वो करो जो अभी कर रहे हो। आखिर में हो तो फ़ारिस के भांजे ही ना। फ़िलहाल वो दोनों भांजे इस रेफरेंस पर एहतजाज करने की हिम्मत नहीं रखते। वो उसी तेज़ बरम अंदाज से बोल दी गई। और तुम क्या कर लेते वहाँ आकर सिवाय मसला बढ़ाने के? मैंने वही किया जो मुझे ठीक लगा, हाना ने भी वही किया जो उसे ठीक लगा। ज़्यादा स्मार्ट बनने की ज़रूरत नहीं है। जब तुम इंग्लैंड में मज़े कर रहे थे saadi ने उस लफ्ज़ से बेख्तियार अबरू उठाई। तो यहाँ जुमर और हनीन अपने मसले खुद हल कर रही थी। क्या हमने तुम्हें बताया हाना के उस क्लास फेलो के बारे में जो उसे हरास कर रही थी, या उस वाइस प्रिंसिपल के बारे में जो गलत तरीके से इसकी मेहनत चुराना चाह रही थी, या उन लोगों के बारे में जिनको मैं और हाना घर जाकर उनकी गैर कानूनी जायदाद के खिलाफ कार्रवाई की धमकी देकर आए थे? हमने तो बहुत सारे मसले इकट्ठे सुलझाए हैं, किस किस का बताऊँ मैं तुम्हें? एक वाक़े को तीन से ज़रब देकर उससे कहा तो saadi का गुस्सा जाता रहा। वो वाक़े टुकर टुकर दोनों की शक्ल देखने लगा। मेरी बात कान खोल के सुनो saadi, आइंदा इस लहजे में अपनी बहन से बात मत करना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उंगली उठाकर सख्ती से उसको वार्निंग दी। अब बाहर निकलो तो तुम दोनों का मूड ठीक होना चाहिए, भाभी को भनक भी नहीं पड़नी चाहिए। एक आखिरी नाराज़ नज़र उन पर डालकर वो बाहर निकल गई। पीछे saadi और हनीन के दरमियान खामोशी ख़ायल हो गई। वो झुकी भीगी पलकों के साथ खड़ी थी और वो गो के अभी तक खफगी से उसे देख रहा था, मगर साफ ज़ाहिर था कि वो ठंडा हो चुका था। I am sorry, मैंने सिर्फ इससे नहीं बताया कि मुझे लगा आप मुझे गलत समझेंगे, मगर मैं आपको बताने वाली थी।
अगर तुम गलत नहीं थी तो मैं तुम्हें गलत क्यों समझता? जुमर जो भी कहे, तुम लोगों को मुझसे कुछ छुपाना नहीं चाहिए। हम एक फैमिली हैं, हम एक दूसरे से बातें नहीं छुपा सकते।
आपने कहा था कि अगर आपने दोबारा चीटिंग का सुना तो हम दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएंगे।
ओहो,
saadi ने झुल्ला कर सर झटका।
अम्मी दिन में पचास दफ़ा कहती हैं कि तुम्हारी टांगें तोड़ देंगी, कभी आज तक तोड़ी?
हनीन ने आंखें उठाकर उससे देखा, फिर नफ़ी में सर हिलाया।
इंसान तंबीह करते हुए बहुत सी बातें कह देता है, ऐसा करना थोड़ा ही होता है। हम एक ख़ानदान हैं, तुम लाख दफ़ा गलती करो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। मैं तुम्हारा भाई हूँ, मौत के अलावा कोई चीज़ हमारे दरमियान नहीं आ सकती।
और मौत का लफ्ज़ इतना उदास कर देने वाला था कि हनीन का दिल लरज़ गया, मगर वो कह रहा था,
मेरी बात सुनो, अब तुम कभी भी आइंदा hashim को नहीं बुलाओगी, चाहे कुछ भी हो जाए। तुम मुझे बुलाओगी, मैं नहीं हूँ तो तुम जुमर को बुलाओगी, मगर कभी भी hashim पे भरोसा नहीं करना।
वो वैसे नहीं है जैसे आप उनको समझते हैं, वो हमारे लिए इतना करते हैं और हम।
बिल्कुल बिल्कुल, सेंट hashim की बुराई तो हमारा ख़ानदान सुन नहीं सकता।
अफसोस से उसने हाना को देखा।
बहरहाल हम इस बारे में बाद में बात करेंगे, अभी मैं फ्रेश हो लूँ।
हनीन ने भी सुख का सांस लिया। बाहर निकली तो saadi कुछ याद आने पे साथ ही बाहर आया। जुमर नुदरत के साथ लाउंज में बैठी थी।
मुझे कुछ काम करना है, फिर मैं चाहता हूँ कि आप सब रेस्टोरेंट में जमा हो जाएं रात के खाने के लिए। मुझे आपको कुछ बताना है।
उसने अब हल्की सी मुस्कुराहट के साथ इतला दी। जुमर मुस्कुरा दी, सर को खम दिया। वो पलट गया। उसके जाते ही जुमर ने हनीन को इशारा किया और वो नुदरत से माज़रत करके हनीन के कमरे में चली आई। जुमर ने दरवाज़ा बंद किया और जब उसकी तरफ घूमी तो चेहरे पर ढेरों गुस्सा था।
तुमने hashim को कॉल किया? hashim कारदार को? उससे उस सदमे से दबी आवाज़ से पूछ रही। उससे हनीन को कोने से पकड़कर झटका दिया। वो मेरे मकरूज से मुझे समझ नहीं आई। और क्या करूं मैं? उसे तफसील से एक एक बात बता दी। saadi को किसने बताया? उससे गुस्से से घूरते बात काटी। पता नहीं, उन्होंने नहीं बताया। जाहिर है hashim ने बताया होगा। कभी भी नहीं, वो नहीं बता सकते, किसी और ने बताया होगा। हनीन ने जितने वसूख से कहा। ज़ुमर ने चौंक कर उसे देखा, आंखों में ताज्जुब गहरा हुआ। hashim अच्छा आदमी नहीं है हाना, कभी दोबारा उसको अपने मसलों के लिए नहीं बुलाना। अच्छा अच्छा। वो खफीफ सी होकर रह गई, फिर याद आया। आपको कैसे पता उन वकील साहब का नाम? तुमने खुद बताया था कि तुम कहाँ एग्ज़ाम से रही हो, वहाँ एक ही सीनियर लॉयर है, मैं जानती हूँ उनको। ओह, तो बाकी सब सच था। अब क़यामत तक saadi को पता ना चले कि तुमने मुझे कॉल नहीं की थी, ओके? मोबाइल पे नंबर मिलाती वो बाहर की तरफ बढ़ी। पर्स भी जिस अंदाज से कंधे पे डाला। हनीन ने हैरानी से उसे देखा। आप कहाँ? मुझे एक रिपोर्ट उठाने जाना है लैब, शाम तक आ जाऊंगी, मगर सुनो। जाते जाते दोबारा सख्ती से तनबीह की, आइंदा कोई भी मसला हो तो मुझसे नहीं मुझे बुलाओगी, चाहे तुम्हें मुझसे कितनी ही नफरत क्यों ना हो। आखिरी अल्फाज से हनीन का दिल एकदम खाली हो गया। वो वहीं शल सी खड़ी रह गई। ज़ुमर उसको देखे बगैर मोबाइल पे बटन दबाती आगे बढ़ गई। खड़े खड़े नुसरत को काम का बताया और फिर उसी तरह मोबाइल पे देखती राहदारी पार की और दरवाज़ा खोला तो वो सामने खड़ा था। हैंडल पे हाथ रखने लगा था। उसे देखकर रुक गया। ज़ुमर ने चेहरा उठाकर उसे देखा, फिर वापस मोबाइल पे नज़रें झुकाए एक तरफ हो गई। वो खामोशी से अंदर आया और वो निकल गई। फारिस गर्दन मोड़कर उसे जाते देखता रहा। दिल में छुपा कर्ब और आंखों में खसन मज़ीद बढ़ गया।
तुमने उसका दिल तोड़ा है, मुझसे पूछो तो ये ज़्यादा बड़ा गुनाह है।
जिस वक्त वो नुसरत से मिल रहा था और हनीन खिड़की से बाहर ज़ुमर को जाते देख रही थी, अंदर saadi अपने बाथरूम से ताज़ा दम होकर निकल रहा था। गीले बाल तौलिए से रगड़ते सफ़ेद आधी आस्तीन की टी शर्ट और नीली जीन्स पहने वो पहले से बहुत हल्का फुल्का लग रहा था। कमरे का दरवाज़ा लॉक किया और कोट जो आज पहन कर गया था उससे उठाकर कंप्यूटर चेयर पर आ बैठा। लैपटॉप ऑन किया।
सो hashim भाई, Saadi Yousuf एक मासूम बेवकूफ़ बच्चा है ना?
कोट की ऊपरी जेब से पेन निकाला और कोट को पीछे बेड पे उछाल दिया।
और ये मासूम बच्चा इतना घामड़ है कि आपको जाकर कहता है कि एतराफ़ जुर्म करके माफ़ी मांग ले और दियत अदा करे। आपके ख्याल में saadi आज आपके पास इसलिए आया था?
बिलाखिर वो थकान से मुस्कुराया। लैपटॉप स्क्रीन रोशन हो चुकी थी।
नहीं hashim भाई, मैं आपके पास इसलिए आया था।
अपने पेन को देखते हुए बड़बड़ाया और फिर पेन का ढक्कन खोला। अंदर निब नहीं थी, उसकी जगह यूएसबी प्लग था।
saadi ने अपनी मुस्कुराहट के साथ प्लग लैपटॉप में दाखिल किया।
मुझे सिर्फ आपका एतराफ़ जुर्म चाहिए था hashim भाई, और वो मुझे मिल गया।
पेन लैपटॉप में लग चुका था और अब वो स्क्रीन पे वो देख रहा था जो उसमें लगे नन्हे कैमरे ने रिकॉर्ड किया था। saadi की ऊपरी जेब में लगा कलम hashim के ऑफिस में दाखिल होने से लेकर वहाँ से निकलने तक तमाम मनाजिर बेहतरीन क्वालिटी में अक्स बंद करता आया था। चूँकि ज़्यादा वक्त उसके सामने hashim और जवाहरात रहे थे, इसलिए वो स्क्रीन पे बिल्कुल सामने नजर आए थे, पॉइंट ब्लैंक पे, जैसे इंटरव्यू रिकॉर्ड करवा रहे हों।
मेरी बात पे कोई यकीन नहीं करेगा, मगर क्या आपकी अपनी बात पे भी कोई यकीन नहीं करेगा?
आसूदा सी गहरी सांस भरते उससे कुर्सी पे टेक लगा ली।
आप लोगों ने Faris Ghazi को फंसाया टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। अब आप देखिए कि मैं यही टेक्नोलॉजी आपको कैसे लौटाता हूँ। मैं एक बेवकूफ़ बच्चा नहीं हूँ, आप भूल गए, मैं एक साइंसदान हूँ।
वीडियो बेहतरीन क्वालिटी और क्लियर आवाज़ के साथ उसके सामने चल रही थी और वो बाजुओं का तकिया बनाकर सर तले रखे टेक लगाए इत्मीनान से उसे देख रहा था। जाने मोहसिन, तुम भी था ज़िद्दी, अना मुझ में भी थी, दोनों खुद सर थे, झुका तू भी नहीं मैं भी नहीं। दोपहर बासी होकर शाम में ढल गई और सारे शहर पे नीला सा अंधेरा फैलने लगा। ऐसे में छोटे बागीचे वाले घर की लॉन्च में रौनक लगी थी। बड़े अब्बा नरमी से मध्यम आवाज़ से फारिस से कुछ कह रहे थे जिसे वो संजीदगी से सुन रहा था। अलबत्ता गाहे बगाहे अब्बा एक पुरतशवीश निगाह ज़ुमर पर भी डालते, जो फारिस के साथ बैठने की बजाय सामने बैठी थी। वो नौब्याहता लड़कियों की तरह ही लग रही थी। शिफून के हल्के काम वाले लंबे नेवी ब्लू गाउन और सिल्क पजामे में मलबूस, झुके चेहरे पे मेकअप भी नज़र आता था और कानों में आवेज़ें भी। मगर वो जिस तरह सामने जाकर बैठी थी और अभी तक फारिस से मुखातिब नहीं हुई थी, ये यूसुफ साहब को खटक रहा था। नुदरत भी नया जोड़ा पहने अंदर कमरे में तैयार हो रही थी। मेकअप के लिए हनीन की मोहताज थी। बेड पे बैठी उसे सख्त सुस्त सुनाते हुए जल्दी करने का कह रही थी, जिसकी अपनी तैयारी ख़त्म होने को नहीं आ रही थी। ये डिनर रेस्टोरेंट में saadi की तरफ से था और उसका प्लान था कि सब मिलकर बारबेक्यू करेंगे। वेटर फारिग, अम्मी को भी रेस्ट मिलेगा। अलबत्ता वो खुद थोड़ी देर पहले निकला था, कहाँ उससे नहीं बताया।
हनीन मेरी अच्छी बेटी, जल्दी करो, मुझे लिपस्टिक लगा दो।
नुदरत बेड पे बैठी उसे मुसलसल पुकार रही थी। मेकअप के लिए बेटियों की मोहताज माएँ। वो जल्दी से टॉप्स पहनती उन तक आई। नहीं नहीं, सुबह कौन कह रहा था मुझे नखट्टू पौड़ हनीन। उनके सामने खड़े झुककर उनको लिपस्टिक लगाते वो तुरंत बोली थी। भाई से सुलह हो गई, एक बोझ दिल से हट गया, वो भी मूड में आ गई थी। अब नुदरत ना बोल सकती थी ना जूता उतारने हाथ पाँव तक नीचे ले जा सकती थी।
ज़रा ये लिपस्टिक मुकम्मल कर लेना।
तुम्हारी जॉब का क्या बना?
बाहर लॉन्च में फारिस से बसाए तवज्जो से अब्बा का सवाल सुना, मगर उनकी बार बार ज़ुमर की तरफ उठती फ़िक्रमंद निगाहें उसे नजर आ रही थीं।
अपनी एजेंसी में तो कोई चांस नहीं रहा। एक दो प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसी से अप्लाई किया था, अपॉइंट कर लिया गया है, यकम से ज्वाइन करना है। ये तो बहुत अच्छी बात है।
अब्बा ने फिर ज़ुमर को देखा जो लाताल्लुकी से सामने बैठी मोबाइल पे कुछ टाइप किए जा रही थी।
जुमर।
फारिस से आम से अंदाज से उसे पुकारा तो ज़ुमर ने चौंक कर उसे देखा, फिर अब्बा को जो उसे ही देख रहे थे।
आप उधर क्यों बैठी हैं? इधर आ जाए ना।
उसे बड़े सोफे पर अपने साथ खाली नशिस्त की तरफ इशारा किया। बड़े अब्बा खामोशी से ज़ुमर को देखे गए। उसे जैसे ढेरों गुस्सा सब किया, बादिक्कत मुस्कुराई। अलबत्ता आंखों में फारिस के लिए शदीद तपिश थी। सॉरी, मैं आप लोगों को वक्त नहीं दे पा रही, कुछ ईमेल्स करना थी। बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहती हुई उठी और जब उसके साथ बैठी तो दरमियान में नामहसूस सा फासला रखा। बड़े अब्बा गौर से उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देख रहे थे।
saadi क्या कह रहा था? कब आएगा वो?
फारिस से चेहरा मोड़कर उसे मुखातिब किया, साथ ही आंखों से इशारा किया। बड़े अब्बा दूसरी सिमत बैठे थे, उसके मुड़े चेहरे की तासुरात नहीं देख सकते थे। वो उसे अब्बा के सामने मुखातिब कर रहा था, उसे जवाब देना था। वो अभी आ जाएगा थोड़ी देर तक। अंदर उठते उबाल को दबाकर वो मुस्कुरा कर बोली। अब्बा के चेहरे पे इत्मीनान सा छाने लगा। अंदर से आती नुदरत चलने का कहने लगी तो वो उस तरफ देखने लगे। ज़ुमर ने उसे तेज़ नज़रों से घूरा, मगर उसे संजीदगी से वापस अब्बा की तरफ मुतवज्जह हो गया। वो टांग पे टांग जमाए फिर से मोबाइल देखने लगी। अलबत्ता अंदर कोई उबाल से उठने लगा था। ये सब उतना आसान नहीं था जितना शुरू में लगा था।
चलें हम रेस्टोरेंट चलते हैं, saadi वहीं आ जाएगा।
नुदरत ने जल्दी मचाई और सैम ने अब्बा की चेयर घुमाई। हनीन घर के दरवाजे लॉक करने लगी। ज़ुमर और फारिस साथ साथ उठे। बड़े अब्बा ने सैम से आहिस्ता से कुछ कहा। वो मुड़कर उन दोनों को देखने लगा, फिर जल्दी से हनीन से कैमरा ले आया।
आप दोनों की एक पिक्चर ले लूं? अम्मी आप भी आ जाए ना।
नहीं, मेरी तस्वीरें अच्छी नहीं आती। नुदरत दूसरे काम में मसरूफ़ थी, मना कर गई। ज़ुमर ने भी इनकार करने को लब खोले, फिर कनखियों से देखा अब्बा उसी तरफ देख रहे थे। वो जबरन मुस्कुराई, साथ खड़े फारिस पर हल्की सी नजर डाली। वो स्याह पैंट पे पूरे आसीन और गोल गले की सफ़ेद शर्ट पहने हुए था। इसकी सारी शर्ट्स एक जैसी होती हैं। सैम कैमरा लेकर सामने आ खड़ा हुआ। फारिस मुस्कुराया नहीं, बस उसे संजीदगी से ज़ुमर के साथ खड़ा रहा। अलबत्ता वो जबरन मुस्कुराती रही। क्लिक और दिखावा ख़त्म। वो इससे पहले ही बाहर निकल आई। अब मज़ीद उसके करीब रहना बर्दाश्त से बाहर था और फिर बाहर फैलते अंधेरे को देखकर पहली दफ़ा था जब ज़ुमर को एकदम से फ़िक्र होने लगी। saadi को अब तक आ जाना चाहिए था, किधर रह गया? वो खुद से बड़बड़ाई। बस वो आता ही होगा। नुदरत उजलत से खुशी से घर लॉक कर रही थी। ज़ुमर की आंखों में तवक्कुर हलकोरे लेने लगा। कुछ ठीक नहीं महसूस होता था।
सलूके यार से दिल डूबने लगा है फराज, मगर ये महफ़िल अदा है, क्या किया जाए। किस्से कारदार अंधेरे में डूबने लगा तो मुलाज़मीन ने सारी बत्तियां जला दी और ऊंचा महल चमकने लगा। लाउंज में एक मुलाजिम गमले पे झुका पत्ते तराश रहा था और फियोना उसके सर पे खड़ी हिदायत दे रही थी। जब hashim अंदर दाखिल हुआ, फियोना फ़ौरन उस तक आई, पीछे आते मुलाजिम से hashim का ब्रीफ केस ले लिया और उसे जाने का कहा। वो कोट उतारते हुए सीढ़ियों की तरफ चलता गया। फियोना पीछे लपकी।
क्या बात है, डिनर की तैयारी नहीं हो रही क्या?
मिसेस जुमर ने मिसेस कारदार को फ़ोन करके माज़रत कर ली थी। मिसेस कारदार ने कल के डिनर का कह दिया है।
क्यों?
सीढ़ियाँ चढ़ते hashim ने ताज्जुब से मुड़कर उसे देखा। तफसील नहीं मालूम, गालिबन उनके भतीजे ने पहली दावत दे दी थी।
saadi,
hashim ने ज़ख्मी से मुस्कुराकर सर झटका और सीढ़ियाँ चढ़ता गया। फियोना बेचैन से पीछे आई और कमरे में दाखिल हुआ तो फियोना ने उसका कोट ले लिया, ब्रीफ केस भी एहतियात से रखा।
कुछ कहना है?
वो टाई ढीली करके उतारते हुए दूसरे हाथ में मोबाइल निकाल कर देखने लगा। जी, मगर आप किसी को नहीं बताएंगे क्या आपको मुझसे मालूम हुआ है? वो मुज़्तरब से उसके सामने खड़ी सर झुकाए कह रही थी।
बोलो।
मुझे मालूम है मुझे घर के एक फ़र्द की बात दूसरे को नहीं बतानी चाहिए, मगर आपके ख़ानदान से वफ़ादारी के बाइस में।
अपनी तकरीर मुख्तसर करके काम की बात पे आओ। मुझे तुम्हारे अखलाकियात से कोई दिलचस्पी नहीं है।
वो मोबाइल की स्क्रीन को अंगूठे से ऊपर करता जा रहा था। जी, वो शर्मिंदा सी होकर जल्दी जल्दी बोलने लगी। मैं नौशेरवान साहब के मुतल्लिक बात करना चाहती हूँ। स्क्रीन पर अंगूठा फेरते hashim ने चौंक कर उसे देखा।
क्यों? कहाँ है वो?
वो तो सुबह ऑफिस के लिए निकले थे, उसके बाद घर नहीं आए।
क्या वाकई?
मगर मैं पिछली रात का जिक्र करना चाहती हूँ जब। वो बेचैनी से जल्दी जल्दी बोलने लगी। hashim अब्रू भींचे सुनता गया। मेरे चारा गर को नवीद हो, सफ़े दुश्मना को खबर करो, जो वो कर्ज़ रखते थे जहाँ पर, वो कर्ज़ आज चुका दिया। अंधेरा आहिस्ता आहिस्ता छोटे बगीचे वाले घर और उस कॉलोनी को निगल चुका था। नौशीरवान कारदार अपनी गाड़ी कहीं दूर खड़ी करके उस कॉलोनी के एक दरख्त की ओट में खड़ा था। बिजली गई हुई थी, सारी गली सुनसान अंधेरे में डूबी थी। कहीं इक्का दुक्का यू पी एस के एनर्जी सेवर्स चल रहे थे, बाकी खूब अंधेरा था, जिसके बाइस बिग कैप पहने खड़े नौशीरवान का चेहरा दूर से साफ दिखाई न देता था। हाँ, करीब से देखो तो वो कीना दोज़ नज़रों से उस घर को घूरता दिखाई दे रहा था, जिसके बाहर saadi खड़ा मोबाइल पे नंबर मिला रहा था। नौशीरवान की आंखें सुर्ख लगती थीं और पपोटे सूजे सूजे से। जेबों में डले हाथों में लर्जिश थी। वो उसी सुबह वाले वेस्ट, टाई और पैंट में मलबूस था। ये वो वक्त था जब saadi घर से निकला था और अभी अंदर ज़ुमर और फ़ारिस बड़े अब्बा के साथ बैठे थे। मोबाइल जेब में डाले, हैंड फ्रीज कानों में लगाए वो आगे बढ़ने लगा तो नौशीरवान दरख्त की ओर से निकला और उसके पीछे कदम बढ़ा दिए। saadi जीन्स की जेबों में हाथ डाले लबों में कोई मध्यम सी सीटी गुनगुनाता मगन सा चलता जा रहा था। दफातन वो रुका, मुड़कर पीछे देखा। एहतियात से उसका ताकुब करता नौशीरवान करीबी दरख्त की ओट में हो गया। वहाँ हर घर के आगे पौधे या दरख्त थे। saadi ने आंखें सुकेड़ कर अंधेरी सड़क को देखा और इधर उधर गर्दन घुमाई, फिर सर झटक कर आगे बढ़ गया। नौशीरवान दरख्त के अक्स से निकला और एहतियात से फासला रखे फिर उसका ताकुब करने लगा। Saadi Yousuf चलता गया, मोड़ मुड़कर पिछली गली में आ गया। ये भी तारीकी में डूबी थी। नौशीरवान यहाँ भी उसके पीछे चलता रहा। उसके दिल में हर उठते कदम के साथ जोश और उबाल बढ़ता जा रहा था। एक लावा था जो फटने को बेताब सा था। तीसरी गली में मुड़ने से कबल saadi ने फिर रुक कर पीछे देखा। उसकी आंखों में अजनबा सा था। गली वीरान और खाली थी। दूर शायद किसी मोटरसाइकिल के चलने की आवाज़ सुनाई दी। वो सर झटक कर फिर से आगे बढ़ गया। एक गली से निकलकर वो अगली गली में मुड़ जाता। चंद मिनट बाद नौशीरवान ने चौंक कर इधर उधर देखा, ये वही गली थी जहाँ से वे पाँच मिनट पहले निकले थे। उसे एहसास हुआ कि उन्हें तीन चार गलियों में ही फिर रहे थे। कि उसे अंदाज़ा हो गया था कि कोई उसका पीछा कर रहा है। नौशीरवान की आंखों में भरमी दर आई। अंदर ही अंदर शदीद तिलमिलाहट हुई। उससे अपना और saadi का दरमियानी फासला बढ़ा दिया। दफ़ातन saadi एक गली का मोड़ मुड़कर दूसरी में चला गया तो वो दबे कदमों उस मोड़ तक आया। अगली गली सुनसान थी, खाली, वीरान। saadi कहीं नहीं था।
Damn it.
उससे उसका चेहरा सुर्ख पड़ने लगा। वो इधर उधर घूमा, आगे पीछे फिरा। मुकम्मल अंधेरा। उस गली में कोई बत्ती नहीं थी सिवाय दो तीन घरों के। सड़क के अतराफ के बाकी तमाम प्लाट्स पे ज़ेर तामीर मकान थे या महज़ सरिये खड़े थे। दिन में यहाँ मज़दूर होते और रात में महज़ जिन्नात। नौशीरवान उस गली की चौड़ी सड़क के वस्त में खड़ा शदीद झुंझलाहट से आगे पीछे एक एक घर में झांक रहा था। वो कहाँ गया? उससे पूरी गली अबूर की। अंधेरे के बावजूद अतराफ में वो इतना देख सकता था कि saadi उधर नहीं था। दूर कहीं राहगीर बोलते हुए गुजर रहे थे। दो चार गलियां छोड़कर सड़क से ट्रैफिक की आवाज़ें भी आ रही थी। ऐसे में उससे रुककर saadi की कोई चाप सुननी चाहिए थी, मगर पसे मंज़र की आवाज़ों के बायस से नामुमकिन था। वो फिर से पिछली गली में आया। शदीद तिलमिलाहट और अंदर उबलते गुस्से से आगे पीछे झांका, मगर नहीं, saadi जिस गली में गुम हुआ था वो वहीं होगा। चंद मिनट ज़ाया करके नौशीरवान वापस उस ज़ेर तामीर मकानों वाली वीरान और अंधेर गली में आया। सड़क के वस्त में खड़े हुए उससे इधर उधर देख कर अंदाज़ा करना चाहा कि वो कहाँ गायब हुआ था। तभी दूर कहीं मोबाइल की घंटी बजी। अगले ही लम्हे वो बंद कर दी गई, मगर नौशीरवान के लबों पे बेइख्तियार मुस्कुराहट उमड़ आई। वो आवाज़ दाईं तरफ के ज़ेर तामीर मकान से आई थी। saadi अपना फ़ोन साइलेंट करना भूल गया था। नौशीरवान ने जेब से पिस्तौल निकाला और उसे एक हाथ में पकड़े एतमाद से कदम उठाता उस घर तक आया।
घर का गेट लग चुका था, मगर अंदर बढ़ना ईंटों की इमारत के दरवाजे, खिड़कियाँ अभी नदारद थे। गेट के करीब आकर उससे गर्दन ऊंची करके झांका। वहाँ बजरी और सीमेंट के ढेर के साथ पोर्च में saadi खड़ा था, मुंह दूसरी तरफ था।
क्या तुम मुझसे छुप रहे थे?
तंज़ी अंदाज उसे पुकारते हुए गेट को धकेल कर अंदर दाखिल हुआ और उससे गेट वापस धक्का देकर बंद किया। saadi जो पुश किए खड़ा था मुड़ा। उसकी निगाहें पहले नौशीरवान के हाथ में पकड़ी पिस्तौल तक गई और फिर उसकी आंखों तक।
तुम यहाँ क्या कर रहे हो शेरू?
बज़ाहिर इत्मीनान से कहा।
मैं तुम्हें तुम्हारा कारमा देने आया हूँ।
पिस्तौल की नाल बाजू लंबा करके उसकी तरफ बुलंद की। सफ़ेद टी शर्ट में मलबूस छोटे कटे घुंघराले बालों वाला लड़का उदासी से मुस्कुराया।
मैंने कभी किसी की जान नहीं ली। मेरा कारमा मुझे गोली के जरिए देने आए हो। तुम इसी काबिल हो।
उस पर पिस्तौल ताने नौशीरवान की आंखों से शरारे फूट रहे थे।
बहुत दफ़ा मैंने तुम्हें बर्दाश्त किया, सोचा hashim भाई संभाल लेंगे तुम्हें, मगर नहीं। saadi, तुम्हारा एक ही हल है, इसके अलावा तुम किसी और तरीके से हमारी ज़िंदगियों से नहीं निकलोगे। तुम वाकई मुझे मारने आए हो।
अबरू उठाकर हल्की मुस्कुराहट के साथ उससे ताज्जुब का इजहार किया। उसे मालूम था शेरू कभी उस पर गोली नहीं चला सकता। शेरू उसका दोस्त रहा था।
हाँ, ताकि तुम मुझे मज़ीद नुकसान न दो। मैंने तुम्हें कभी नुकसान नहीं दिया नौशीरवान।
नरमी से कहते हुए saadi का हाथ अपनी जेब की तरफ रेंग रहा था।
ज़्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश मत करो, अपना मोबाइल निकाल कर ज़मीन पे फेंक दो।
पिस्तौल को मज़ीद ताने शेरू ने भरमी से कहा। saadi ने गहरी सांस ली, मोबाइल निकाला और झुककर ज़मीन पर रखा। ज़ुमर की कॉल आ रही थी, मगर वो सीधा हो गया। उसने सोचा काश उसका पेन कैमरा उसकी फ्रंट पॉकेट में होता, मगर वो भी उसके पास नहीं था। निहत्था Saadi Yousuf अब नौशीरवान की तनी पिस्तौल के सामने खड़ा था।
मेरा कसूर क्या है?
अंधेरे में उसके चेहरे का इत्मीनान नजर आता था।
इतना कुछ करने के बाद तुम में इतनी भी शर्म नहीं कि अपना कसूर पूछ रहे हो।
सदमे और गुस्से से सामने खड़े नौशीरवान की आवाज़ कपकपाई।
तुमने मेरी ज़िंदगी की हर खुशी स्पॉइल की। तुमने मुझसे मेरा भाई छीना, मेरी माँ का एतबार छीना। मेरा बाप इस हालत में मरा कि वो मुझसे नफरत करता था, तुम्हारी, सिर्फ तुम्हारी वजह से।
बिफरे हुए अंदाज से कहते उसकी आवाज़ बुलंद हुई। आंखों की सुर्खी और तैश बढ़ रहा था।
मैंने हमेशा तुम्हारे साथ अच्छाई की है शेरू। बकवास नहीं करो।
वो गुर्राया।
आज तुम अपना मुंह बंद रखोगे और आज तुम मुझे सुनोगे। ओके शेरू।
saadi ने सर को तस्लीमन खम कर दिया। अलबत्ता पहली दफ़ा उसके चेहरे पर छाया इत्मीनान कदरे परेशानी में बदलता नजर आया था।
मेरा नाम नौशीरवां है।
वो गुस्से से फैली आंखों के साथ चिल्लाया। पिस्तौल हनूज़ तान रखी थी।
तुम मुझे उस नाम से मत पुकारो जिससे मेरे दोस्त पुकारते हैं। तुम मेरे दोस्त नहीं हो, तुम एक एहसान फरामोश आदमी हो। तुमने मेरा हर रिश्ता ख़राब किया है। तुमने मेरा और शहरी का ताल्लुक भी ख़राब किया है। मैंने शहरीन से अपनी बकवास बंद रखो saadi.
ग़ज़बनाक होकर उससे क्लिक के साथ पिस्तौल लूट गया। saadi को सुर्ख बत्ती जल्दी बुझती महसूस होने लगी।
तुमने शेरी को ब्लैकमेल किया, तुमने मेरे और उसके मुमकिना हर ताल्लुक को ख़राब किया। तुम हमेशा मेरे साथ यही करते हो। तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हें ज़िंदा छोड़ा जाए। मुझे तुम्हारे और शेरी के बारे में कुछ नहीं पता, मगर मैंने उससे ब्लैकमेल नहीं किया। मैं मज़ीद कोई सफाई नहीं दूंगा, मगर तुम मुझसे मेरी ज़िंदगी नहीं छीन सकते।
वो संजीदा नज़र नौशेरवां पे जमाए ठहरे हुए लहजे में कह रहा था,
ये ज़िंदगी अल्लाह ने मुझे दी है, किसी इंसान को हक नहीं है कि वो मुझसे मेरी ज़िंदगी छीने।
अंधेरे पोर्च में पेंट के डब्बों, बजरी और सीमेंट के ढेर के साथ आमने सामने खड़े उन दोनों लड़कों के चेहरे अंधेरे में मध्यम से दिखाई देते थे। दोनों के दरमियान चंद फीट का फासला था और नज़रें एक दूसरे पे जमी थी।
आज तुम मुझे नहीं रोक सकते। मैंने कसम खाई थी तुम्हें अपने हाथ से गोली मारूंगा।
तफक्कर हकारत से उसे देखते शेरू ने दूसरे हाथ के कफ से मुंह रगड़ा। saadi की आंखें सुकड़ी, नज़रें उसके पिस्तौल पकड़े हाथ तक गईं जो हल्का सा कपकपा रहा था।
तुम फिर से ड्रग्स लेने लगे हो, ऐसा मत करो अपने साथ शेरू।
उसकी आंखों में फिक्रमंदी उभरी।
अपनी बकवास अपने पास रखो। आज तुम्हारी बातें मुझ पे असर नहीं कर सकती। आज तुमने अपने हर अमल पे मोहर लगा दी है।
तनफ़्फ़ुर से उसे देखता हुआ हो रहा था।
आज तुमने मेरे खानदान को धमकाया है, आज मेरे भाई को धमकाया है। मैं तुम्हें इबरत की मिसाल बना दूंगा।
उसके चेहरे पे पसीना आ रहा था।
तुम एक अच्छे इंसान हो शेरू, तुम अपने भाई जैसे नहीं हो। तुम्हारे भाई ने मेरे खानदान के दो लोग कत्ल करवाए हैं, जुमर की ज़िंदगी बर्बाद की है, फारिस को तबाह किया है। मेरा उनसे जो भी मसला है, तुमसे कभी भी शिकायत नहीं रही। तुम अंदर से अच्छे हो, तुम अपने वालिद की तरह हो, गुस्से के तेज़ हो, मगर तुम्हारा दिल अच्छा है। नाम भी मत लेना मेरे बाप का।
उसकी आंखें मज़ीद सुर्ख हुई, आस्तीन से मुंह रगड़ा।
देखो, जो सुबह मैंने तुम्हें कहा उससे मैं कह दिया। I am sorry Noshirwan, मुझे ये नहीं कहना चाहिए था।
वो मुहतात नज़रों से उसके पिस्तौल को देखता उसे ठंडा करने की कोशिश कर रहा था। रात का अंधेरा उन दोनों के गिर्द मज़ीद मुहीब होता जा रहा था।
तुम्हारी माजरत की मुझे ज़रूरत नहीं है।
नफ़रत से उसे घूरते शेरू ने दाएं तरफ थूका।
देखो, तुम मेरे मुसलमान भाई हो, मुझे मारना चाहते हो मार दो। तुम अगर मुझ पे हाथ उठाओगे मैं तब भी तुम पे हाथ नहीं उठाऊंगा। तुम पॉइंट ब्लैंक पे मुझे शूट करके चले जाओ, कोई यहाँ नहीं है, मगर शेरू अल्लाह देख रहा है। अल्लाह तुम्हें कभी ये मंजर भूलने नहीं देगा। कत्ल बहुत बड़ा गिल्ट है, इतना बोझ तुम पूरी ज़िंदगी कैसे उठाओगे? देखो शेरू, तुम
रसान से चौंकने के अंदाज से वो समझाते हुए कहे जा रहा था, मगर नौशेरवां ने ट्रिगर दबा दिया। साइलेंसर ने आवाज़ संवाली, क्लिक हुआ, एक गोली शोले की लपेटे लिए निकली और saadi के पेट में पेवस्त हो गई। खून का फवारा फूटा। वो बेख्तियार आगे को झुका, पेट पे हाथ रखे बेयकीनी सदमे से पहली आंखों से नौशेरवां को देखा।
मैंने तुम्हें बचाने के लिए कुछ नहीं किया। तुम्हारे डैड फिक्रमंद थे नौशीरवां। तुम्हें नीचे जाकर उन्हें उनके बेटे की शादी की मुबारकबाद देनी चाहिए।
शोला बार नसों से उसे घूरते नौशीरवान ने तने बाजू के साथ दोबारा ट्रिगर दबाया। दूसरी गोली उससे कंधे में जा लगी। वो दोहरा होके घुटनों के बल ज़मीन पे जा लुढ़का। दर्द इतना शदीद था, उसके लबों से कराहें निकलने लगी।
मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ नौशीरवां। मैं एक ऐसे लड़के को जानता हूँ जिसका बाप स्कूल टीचर था।
आह आह, तकलीफ से चेहरा सफ़ेद पड़ता जा रहा था और सफ़ेद शर्ट भी सुर्ख होती जा रही थी। नौशीरवां कदम कदम चलता करीब आया।
मैंने कहा, मुझे शेरू मत कहो, मेरा नाम
उससे बूट से saadi के मुंह पर ठोकर मारी। वो कमर के बल ज़मीन पे गिरा।
नौशीरवां है।
हकारत से कहते उसके साथ खड़े गर्दन झुकाए उसने saadi को देखा। वो तेज़ी से बहते खून के साथ ज़मीन पे गिर पड़ा था। बूट जहाँ पे लगा था वहाँ मुंह से खून रिसने लगा था। दर्द बेहद शदीद था। उसका जिस्म जल रहा था। वो कराहना चाह रहा था मगर आवाज़ नहीं निकल रही थी। सफ़ेद पड़ते चेहरे और बंद होती आंखों के साथ उसने अपने सर पे खड़े नौशीरवां को देखा। वो हाथ झुकाए अभी तक उस पर पिस्तौल ताने हुए था।
इस सब के बाद डैड मुझे क्या समझते होंगे? सिर्फ अपना बेटा। ये मेरे बाप के लिए था और ये
उसने दूसरे बाजू से मुंह रगड़ते उसकी तरफ पिस्तौल ताने ट्रिगर दबाया। गोलियां कहाँ लगी? नौशीरवां की आंखों के आगे मंशियात के बायस बार बार छाते गुबार ने ठीक से मालूम ना होने दिया। saadi की टांग खून में भीगती दिखाई दे रही थी।
और ये शेरी के लिए।
उससे लड़खड़ाती आवाज़ से चिल्ला कर कहा। नीचे गिरे saadi की आंखें बंद हो रही थीं। दर्द उसके दिल तक को काट रहा था।
अल्लाह,
उससे शदीद तकलीफ के बायस बोला नहीं जा रहा था।
अल्लाह तुमसे हिसाब लेगा।
उसकी पलकें भारी हो रही थीं। आंखों के आगे अंधेरा छा रहा था। सर पे खड़ा नौशीरवान धुंधला रहा था।
मुझे उसकी भी परवाह नहीं।
शदीद नफरत से उसे देखते शेरू ने बूट से उसके सर को ठोकर मारी। saadi का ज़ख्मी चेहरा परे लुढ़क गया।
तुम इसी काबिल हो।
उससे बूट से उसके वजूद को चंद और ठोकरें मारी। कितनी और किधर हिसाब किताब खो गया था। बिलाखिर थक कर वो रुका और इधर उधर देखा। वो अंधेरे से पोर्च में खड़ा था। उसके कदमों में खून से लथपथ saadi गिरा पड़ा था। आगाही उसके दिमाग को चढ़ी कोकेन हिरन करने लगी थी। वो तेज़ी से झुका, saadi का मोबाइल उठाया जिसमें खून के महज चंद कतरे लगे थे और उसे जेब में डाले मुड़ गया। अब उसे जल्द से जल्द यहाँ से निकलना था। तब भी दिल तुझसे बिछड़ कर भी कहाँ जाएगा ए दोस्त। फूडली एवर आफ्टर की सारी बत्तियाँ जली थीं। बाहर क्लोज का बोर्ड लगा था। अंदर तमाम मेज़ें खाली थीं सिवाय दरमियान में एक लंबी मेज़ के। उसके गिर्द वो सब मुंतज़िर से बैठे थे। Faris खामोशी से बार बार कलाई की घड़ी देखता।
फिर ज़रा की ज़रा निगाह ज़ुमर पे डालता, जो सीने पे पासू लपेटे सामने ही टहल रही थी। उसके चेहरे पे इज़्तिराब था और नज़रें बार बार दरवाजे की तरफ उठती थी।
आ जाएगा, तुम बैठ जाओ।
बड़े अब्बा ने नरमी से पुकारा। उनकी व्हील चेयर लंबी मेज़ की सरबराही नशिस्त की जगह पे रखी थी। फारिस उनके दाएं हाथ पहली कुर्सी पे था। एक कुर्सी ज़ुमर के लिए छोड़कर हनीन बैठी थी। वो भी गाहे बगाहे वॉल क्लॉक को देखती फिर चेहरे पे उदासी आ जाती। नुदरत जुनैद और सैम के साथ किचन में थी। बाकी सबकी छुट्टी थी। सैम गालिबन मदद करवाने की बजाय काम बढ़वा रहा था। इतनी देर हो गई, वो अपनी गाड़ी भी लेकर नहीं गया, यानी करीब में कहीं गया है तो वापस क्यों नहीं आ रहा? वो बज़ाहिर खुद को पुरसुकून रखते टहलते हुए बोली तो आवाज़ से फ़िक्रमंदी झलकती थी। तभी रेस्टोरेंट काउंटर पे रखा फ़ोन बजा। चीखती हुई आवाज़ टहलती ज़ुमर रुकी, चौंक कर फ़ोन की सिमत देखा। किचन से जुनैद भागता हुआ आया और मुस्तैदी से रिसीवर उठाकर बोला,
फूडली एवर आफ्टर।
दूसरी तरफ कहे जाने वाले अल्फाज भी उसके तासुरात बदलते गए।
जी जी, अच्छा, किधर?
निगाहें उठाकर ज़ुमर को देखा, वो वहीं साकिन खड़ी उससे देखी गई।
ओके।
फ़ोन रख कर वो चंद लम्हे तज़ब्ज़ुब से वहीं खड़ा रहा। सब उसको देखने लग गए थे।
क्या हुआ?
फारिस ने उसकी मुसलसल ज़ुमर पे जमी परेशान निगाहें गौर से देखी।
वो मेरा भाई था मैडम, मैंने जो काम आपको कहा था।
उससे आंखों ही आंखों में इशारा किया। ज़ुमर ने स्वाद में सर हिलाया। वो जल्दी से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा।
आप मेरी बात सुन लेंगी दो मिनट?
वो कदम कदम चलती उसके पीछे आई। बड़े अब्बा, हनीन और फारिस सब उधर ही देख रहे थे। बाहर निकलते ही जुनैद ने रेस्टोरेंट का शीशे का दरवाज़ा बंद किया और बेहद परेशानी से उसकी तरफ घूमा।
वो अंदर saadi भाई के दादा, उनके सामने बताना नहीं चाहिए। और
सुनो, जो भी तुम्हारा नाम है, किसका फ़ोन था? उससे बात काटी। बेकरार निगाहें जुनैद की आंखों पे जमी थी।
वो saadi भाई, अस्पताल से फ़ोन था, saadi भाई को गोलियां लगी हैं और।
शायद वो और भी कुछ कह रहा था, लेकिन ज़ुमर गले पे हाथ रखती दो कदम पीछे हटी। उसको सांस नहीं आ रहा था। चेहरा सर्द पड़ने लगा। मेरी मेरी कार की चाबियां अंदर से लाओ। उससे पूरी बात सुनी भी नहीं। वो गाड़ी की तरफ गई। कदम उठा कहीं रही थी, वो पढ़ कहीं रहे थे। आंखों के सामने बहुत से मनाज़िर खटमट होने लगे। अतराफ़ की सारी आवाज़ें बंद हो गई। हर शय स्लो मोशन में हो रही थी। वो कार के दरवाजे के साथ खड़ी थी। जुनैद ने चाबी उसके हाथ में थमाई। उससे की होल में चाबी डालनी चाहिए। हाथ कपकपा रहे थे। लोहा सुराख के अंदर नहीं जा पा रहा था। दरवाजे के साइड मिरर में उसे फारिस आता दिखाई दिया रहा था। परेशान सी हाना उसके पीछे सीने फलांगती आ रही थी। वो जुनैद से कुछ कह रहा था, तेज़ लहजे में कुछ पूछ रहा था। आवाज़ें ज़ुमर तक नहीं आ रही थी। वो लरज़ते हाथों के साथ चाबी दरवाजे में लगा रही थी।
रिमोट के बटन को दबाना याद नहीं रहा था।
मुझे दीजिए, आप फ्रंट सीट पे बैठिए।
वो उछलत में कहते उसके अक्स से आया और चाबी उसके हाथ से लेनी चाहिए, मगर उससे चाबी मुट्ठी में दबोचे अपना हाथ पीछे कर लिया। फिर सफ़ेद चेहरा उठाकर उसे देखा, आंखें वीरान सी थीं, मगर उनमें सामने खड़े शख्स के लिए वाज़ेह तनफ़्फ़ुर नज़र आता था।
आप अकेली नहीं जा रही, हम साथ जाएंगे। इधर दीजिए।
बहुत ज़ब्त से कहते फ़ारिस से झटके से उसके हाथ से चाबी ली। उसका अपना चेहरा भी बेरंग हो रहा था, मगर परेशानी के तासुरात पे उजलत का अंसर नुमाया था। ज़ुमर ने निगाहें झुकाई तो देखा चाबी सुराख में घुसाते उसके हाथों में भी हल्की सी लर्जिश थी।
वो ठीक हो जाएगा, उसे कुछ नहीं होगा, आप अंदर बैठिए।
ड्राइविंग सीट पे बैठते उससे ज़ुमर से ज़्यादा खुद को तसल्ली दी। वो चंद लम्हे वहीं बेदम से खड़ी रही। हनीन, जुनैद और फ़ारिस की बात सुनने के बाद वो अंदर चली गई थी, भागती हुई वापस आई थी। मैं भी आपके साथ जाऊंगी। फ़ारिस की खिड़की के साथ खड़े वो रो देने को थी। ज़ुमर आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती फ्रंट सीट तक जा रही थी। उसकी आंखों के आगे बार बार अंधेरा जा रहा था। पसे मंज़र में आवाज़ें आ रही थीं।
मैं तुम्हें कॉल कर दूंगा, तुम अपनी अम्मी और दादा के पास रुको।
मैंने उन्हें कह दिया है कि भाई ने कहा है उन्हें देर हो जाएगी और हम मार्केट तक जा रहे हैं। खुदा की कसम मामू, अगर आप मुझे ना लेकर गए तो मैं इतना चीखूंगी, इतना चीखूंगी कि अम्मी और बड़े अब्बा को सब पता चल जाएगा। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और फिक्रे के आखिर में उससे हिचकी ली थी।
बैठो।
ये आखिरी आवाज़ थी जो ज़ुमर ने सुनी और फिर वो बेदम सी फ्रंट सीट पे बैठ गई। कार तेज़ी से सड़क पे दौड़ने लगी थी, मगर उसकी आंखों के आगे सब कुछ खटमट हो गया था। वो इधर नहीं थी, वो हॉस्पिटल में थी और उसके भाई ने एक कंबल में लपेटा बच्चा उसके बाजू में दिया था। वो हाल और माजी के दरमियान कहीं तैर रही थी। कभी फराज से मौसमों में रो देना, बेतलाश पुरानी रकाबतें करनी। किसी कारदार के लॉन्च में लगी टीवी शेल्फ पे फियोना किताबें तरतीब से रख रही थी। जब उसने नौशेरवान को अंदर दाखिल होते देखा, वो फ़ौरन से सर झुकाए जल्दी जल्दी काम करने लगी। नौशेरवान सीधा सीढ़ियों पे चढ़ता गया। उसकी चाल में हल्की सी लड़खड़ाहट थी और झुकी आंखों को देखकर लगता था कि वो दूर किसी ख्याल में गुम है, किसी इत्मीनान अंगेज़ सरशार से ख्याल में। अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो अंदर सारी बत्तियां जल रही थीं। इतनी तेज़ रोशनी से उसकी आंखें चुंधिया गई। नागवारी से इधर उधर देखा और फिर साकित रह गया। सामने काउच पे hashim बैठा था। सुबह वाली शर्ट और पैंट में मलबूस था। टाई और कोट उतारने के बाद उससे लिबास भी नहीं बदला था और अब टांग पे टांग जमाए बैठा वो चुभती नज़रों से चौखट पे खड़े शेरू को देख रहा था।
रुक क्यों गए? अंदर आओ।
तंजिया सा बोला तो नौशेरवां ने बज़ाहिर सरसरी से सर झटका, हाथ में पकड़ा कोट बेड पे डाला।
आप इधर? तुम्हें क्या लगता है मुझे तुम्हारी हरकतों के बारे में मालूम नहीं होगा?
सुलगती नज़रों से उसे देखता वो गुस्से से एकदम फटा था।
क्या सोचकर तुमने ये किया? हाँ,
नौशेरवां का सांस रुक गया, पलकें झपकना भूल गया, बेयकीनी से बेयकीनी थी।
hashim भाई को इतनी जल्दी कैसे पता चल सकता है? अभी तो वो वहीं खून में गिरा पड़ा होगा। वो, आप क्या कह रहे हैं? मैं समझा नहीं।
अटक अटक कर सफ़ेद पर्दे चेहरे के साथ उससे कहना चाहा। जवाब में hashim ने हाथ बढ़ाकर मेज़ पर रखे पैकेट उठाए और ज़ोर से उसके घुटनों पर दे मारे। सारे पैकेट शेरू के कदमों में जा गिरे।
ओह, ये
एक रिलीफ का एहसास था जिससे शेरू का सांस बहाल गया। उसके चेहरे की रंगत वापस आने लगी। ज़रा से शाने उचका कर वो अलमारी की जानिब बढ़ा। hashim एकदम तप कर उठा।
तुम्हें अंदाज़ा है ये क्या है? ये तुम्हारी बर्बादी है। तुम, किसने बताया आपको?
वो बेपरवाही से अलमारी खोले उसकी तरफ खुश किए खड़ा था।
किसने बताया मुझे? यानी कि और लोगों को भी मालूम है। क्या सिर्फ मैं बेखबर था?
वो उल्टा इतने गुस्से से बोला कि नौशेरवां को उसकी सच्चाई पे ज़रा भी शक न गुजरा। वैसे भी ये मसला अब कोई मसला ही नहीं था।
शेरू, अगर आइंदा मैंने तुम्हें देखा कि तुम नहीं लूँगा ड्रग्स, बस ठीक है, सुन लिया है।
वो बेजारी से बोला था। hashim एकदम रुक कर उसे देखने लगा। उसके अंदाज में कुछ बदला हुआ था।
कहाँ से आ रहे हो तुम?
खोजती निगाहों से उसकी पुश्त को देखते उससे जैसे अंदाज से पूछा। नौशेरवां ने चौंक कर चेहरा घुमाया, फिर फ़ौरन नज़रें चुरा कर वापस होने लगा कि
इधर मेरी आंखों में देखकर बताओ, कहाँ से आ रहे हो तुम?
नौशेरवां ना चाहते हुए भी उसकी जानिब मुड़ा।
मैं बाहर था, यूं ही आगे पीछे। झूठ मत बोलो, किधर से तुम?
उसकी आंखों से लम्हे भर को भी नज़रें हटाए बगैर hashim उसे देखे जा रहा था। शेरू ने उकता कर इधर उधर देखा।
क्या मैं बच्चा हूँ जो हर बात की रिपोर्ट दिया करूँ? तुम
hashim कुछ सोचते सोचते चौंका।
तुम saadi के पास तो नहीं गए? मैं क्यों जाऊंगा उसके पास?
वो एकदम भड़क उठा।
मुझे मालूम है तुम उसी के पास गए होगे। पता नहीं क्या क्या कह दिया होगा तुमने उसे। मैं कितनी दफ़ा तुम्हें कहूँगा कि उसे तन्हा छोड़ दो, मैं उसे संभाल लूँगा। कहाँ है वो इस वक्त?
जेब से मोबाइल निकालते hashim ने पूछा था।
मुझे क्या पता वो कहाँ है? क्या मैं उसका गार्ड हूँ?
वो बिगड़ कर बोला था। उसके अंदाज पे नंबर मिलाते hashim ने सिर्फ उसे घूरने पे इक्तफ़ा किया, फिर मोबाइल कान से लगाया। नौशेरवां हफ्की से मुंह में बड़बड़ाने लगा।
क्या कहा है तुमने उसे? तुम मुझे बता दो वरना वो मुझे बता देगा। और
मोबाइल कान से लगाए वो दुरुस्ती से कह रहा था जब बेड पर गिरे शेरू के कोट में कुछ थरथराने लगा। उन दोनों ने उस तरफ देखा। शेरू का रंग फीका पड़ा और hashim वो चौंक कर कदरे ताज्जुब से आगे बढ़ा और कोट में हाथ डालकर निकाला तो saadi का वाइब्रेशन पे लगा मोबाइल हाथ में था। उससे बेयकीनी से शेरू को देखा जो बिल्कुल चुपचाप खड़ा था।
ये उसका फ़ोन तुम्हारे पास क्या कर रहा है?
दोनों फ़ोन उससे बेड पे डाले और अब जब वो शेरू के सामने आया तो गुस्सीली निगाहों में बेपनाह सख्ती थी।
बोलो।
नौशीरवान ने आंखें उठाकर उसे देखा।
मैंने उसे शूट कर दिया है और उसका फ़ोन उठा लाया हूँ। बकवास मत करो।
hashim ने उकता कर उसे देखा।
मुझे सीधी तरह बताओ, क्या कहकर तुमने उसका फ़ोन छीना है? तुम ऐसा क्या आपने सुना नहीं?
वो उसकी आंखों में देखकर चबा चबा कर बोला।
मैंने saadi को शूट कर दिया है।
फिर तेज़ी से आगे बढ़ा, कोट उठाकर अंदर से पिस्तौल निकालकर उसके सामने मेज़ पे डाली।
पूरी तीन गोलियां मारी हैं, अब नहीं बचेगा।
एतराफ़ ने कोई सरशारी सी सारे वजूद में उंडेल दी। गर्दन अकड़ा कर उसके सामने खड़े वो बोला तो hashim बिल्कुल ठहर कर उसे देखने लगा। सांस रोके शल सा।
मैंने आपसे कहा था ना, ये वो मसला है जिसे आप संभाल नहीं सकते, सो आज मैंने मसला ख़त्म कर दिया।
कमरे में सन्नाटा छा गया। hashim के ज़हन को उसके अल्फाज समझने में चंद लम्हे लगे थे और जब समझ आया तो उसकी आंखें बेयकीनी से फैली, चेहरे पे सुर्खी उतरी। वो आगे बढ़ा और नौशीरवान के चेहरे पे चटाक चटाक दो थप्पड़ लगाए। वो इस हमले के लिए तैयार नहीं था। भुखला कर दूसरी तरफ लड़खड़ाया, दीवार का सहारा लेकर संभला और मुंह पे हाथ रखे बेयकीनी से hashim को देखा जो तेज़ तेज़ सांस लेता उतने ही सदमे से उसे देख रहा था।
तुमने तुमने उसे गोली मार दी। ओ खुदा, तुम तुम घटिया इंसान।
उसका गिरबान पकड़कर गुस्से से उसको झटका देते वो चिल्लाया था।
तुमने कैसे उसे गोली मार दी? किधर है वो? किधर फेंक के आए हो उसे?
बिल्कुल कंक हुए शेरू का गिरबान छोड़ा और माथे पे हाथ रखे इधर उधर चक्कर काटने लगा। उसका दिमाग गोया भग से उड़ चुका था।
वो मर तो नहीं गया? क्या वो जिंदा था जब तुम वहां से आए हो? बताओ।
गुस्से की जगह परेशानी ने ले ली। वो दोबारा उसकी तरफ लपका। शेरू का सर खुद बहुत अस्वाद में हिल गया।
ओ मेरे खुदा, नौशीरवां, ये तुमने क्या किया? तुम कैसे उसकी जान ले सकते हो?
मलामत भरी नज़रों से उसे देखा तो मुताज्जिब हुआ।
आपको क्यों उसकी इतनी फिक्र है? क्यों इतनी मोहब्बत है आपको उससे? नौशीरवां।
hashim ने आगे बढ़कर उसको कंधों से पकड़कर झिझोड़ा।
उसने तुम्हारी जान बचाई थी, क्या तुम भूल गए हो? क्या तुमने उस शख्स पे गोली चलाई जिसने तुम्हारी जान बचाई थी?
और एक लम्हे को नौशीरवां का दिल बिल्कुल खाली हो गया। वो टुकर टुकर hashim का चेहरा देखने लगा। वो उसे छोड़कर फिर से इधर उधर चक्कर काटने लगा था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे।
ये ये फ़ोन और गन, इसे तुम हाथ भी नहीं लगाओगे अब।
दोनों चीज़ें उठाते हुए सख्ती से उसे तनबीह की। फिर अपना मोबाइल फ़ोन उठाकर नंबर मिलाने लगा।
अगर तुम इस कमरे से निकले तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा, समझे? पता नहीं वो बचा या नहीं।
फोन कान से लगाते वो तेज सांसों के दरमियान और बेरंग होते चेहरे के साथ कह रहा था।
हाँ हावर, फ़ौरन घर आओ, जल्दी, हमारे पास वक्त नहीं है।
उजलत से कहता गन और फ़ोन लिए वो कमरे से बाहर निकल गया तो पीछे हर तरफ वीरानी और खामोशी छा गई। नौशेरवां दोनों हाथ पहलू में गिराए हनूज़ हक्का बक्का सा खड़ा था। मेरे सब्र पे कोई अजर क्या, मेरी दोपहर पे ये अबर क्यों, मुझे ओढ़ने दे अज़ियतें, मेरी आदतें ना ख़राब कर। अस्पताल में दवाइयों की बू के साथ कोई नहुसत थी जो हर सू फैली थी। ये वो इमारत थी जहाँ इंसान को उसके दुख लेकर आते थे। ऑपरेशन थिएटर के बाहर जगह जगह पुलिस अहलकार दिखाई देते थे। राहदारी में बैठने की कोई जगह ना थी। फारिस बेचैनी से इधर उधर चक्कर काट रहा था। बार बार मुड़कर बंद दरवाज़ों को देखता और फिर जुमर को जो दीवार से लगी सफ़ेद चेहरा लिए बिल्कुल खामोश गुमसुम खड़ी थी। उसकी नज़रें दरवाजे पे जमी थी और उनमें ज़माने भर की वीरानी थी। वो रोई नहीं थी, सो उसका हल्का मेकअप, आवेज़े खूबसूरत लिबास वैसे ही दमक रहे थे, मगर चेहरे की बेरौनकी ने सब वीरान कर दिया था। वाहिद आवाज़ हनीन की रोने की थी। वो ज़ुमर के करीब खड़ी सर झुकाए घुटा घुटा सा रोई जा रही थी। फिर उससे आंसू से भीगा चेहरा उठाया, गीली आंखों से फारिस को देखा। मामू इतनी देर हो गई, ये लोग बाहर क्यों नहीं आते? कोई कुछ बताता क्यों नहीं है? फारिस ने तासुब से उसे देखा।
सर्जरी हो रही है, वक्त लगेगा। अगर दोबारा अम्मी का फ़ोन आए तो वही कहना जो पहले कहा है कि हम saadi के किसी दोस्त के लिए इधर हैं।
मगर भाई को कौन गोली मार सकता है?
अब ये सोचने का वक्त नहीं है, तुम बस दुआ करो।
वो सर झटकते दोबारा टहलने लगा। खाना चौंकी। दुआ? उससे कुछ याद आया। मैं मैं अब नहीं रोऊंगी। उससे हथेली की पुश्त से गीली आंखें रगड़ी और दुपट्टा सर पर रखकर चेहरे की गिर्द लपेटने लगी। मैं दुआ करूंगी, दुआ के अलावा कोई चीज़ मुकद्दर नहीं बदला करती। आंसू बार बार उबल कर आ रहे थे। वो पोरू से उनको साफ करने लगी। मुसीबत ऊपर से आती है और दुआ नीचे से जाती है। जो ज़्यादा शदीद होगी वो जीत जाएगी, मुझे यकीन है। अब देखिएगा, मैं दुआ करूँगी और कैसे भाई ठीक हो जाएगा, है ना? आखिर में डरते डरते पूछा। वो चलते चलते उसके पास ठहरा, उदासी से उसका चेहरा देखा, फिर उसका चेहरा थपथपा कर अपने कंधे से लगाया। हनीन के गरम गरम आंसू फिर से गिरने लगे।
दुआ करो।
उसका सर थपक कर वो उससे लहदा हुआ तो आना स्वाद में गर्दन हिलाती हाथों का प्याला बनाए ज़ेर लब कुछ बड़बड़ाने लगी। फारिस से दोबारा कदम उठाते हुए ज़ुमर को देखा जो हनूज़ सर दीवार से टिकाए बुत बने दरवाजे को देख रही थी। उसकी आंखें बिल्कुल वीरान थीं। वो आहिस्ता से आगे बढ़ा और फारिस कॉरिडोर का मोड़ मुड़ गया। चंद लम्हे बाद जब वह वापस आया तो हाथ में शॉपर में लिपटी ठंडे पानी की बोतल थी। हाना के करीब आकर उसे हल्का सा उसके कंधे को छुआ। हाना ने सर उठाकर उसे देखा।
अपनी फुफ्फो से कहो पानी पी लें।
बोतल शॉपर से निकाल कर उसे थमाते सरगोशी की। हाना ने चौंक कर ज़ुमर को देखा जो ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे को तक रही थी। फिर फ़ौरन बोतल लेकर उस तक आई। फुफ्फो पानी पी ले। उसे ज़ुमर की कोहनी छूकर कहा तो वो चौंकी, चेहरा फेर कर उसे देखा। फिर बेख्तियार निगाहें उठी और फासले में खड़े फारिस के हाथों तक जा ठहरी। खाली शॉपर। उसे दोबारा बोतल को देखा। मुझे प्यास नहीं है, वो बिना तासुर के कहकर रुख फेर गई। थोड़ा सा ही पी ले। मगर ज़ुमर ने नफ़ी में सर हिला दिया। हनीन ने बेबसी से फारिस को देखा। वो गहरी सांस लेकर वहाँ से हटा और राहदारी में चक्कर काटने लगा। इंतज़ार बहुत तकलीफ दे था। अब के हम बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिले, जिस सूखे हुए फूल किताबों में मिले। ऑपरेशन थिएटर के अंदर मेज़ पे saadi अपने ऊपर झुके लोगों खुद से जुड़ी नालियों और अपने मास्क को काटते औजारों से बेखबर बंद आंखों से लेटा था। उसकी पलकों के पीछे एक और दुनिया थी। वहाँ ना खून था, ना हथियार थे, ना गोलियाँ, ना तकलीफ़, ना आंसू। वो एक ताज़ा सी सुबह थी जिसमें चिड़ियों की चहचहाहट गूंजती थी। एक चश्मा था जिसके किनारे पत्थरों पे एक घुंघराले बालों वाला लड़का बैठा था। उसने अपने गोरे सफ़ेद पैर ठंडे पानी में डुबो रखे थे। साथ वाले पत्थर पे एक लड़की बैठी थी जिससे घुंघराले बाल कमर तक आते थे और वो झुककर पानी में बांस की लंबी छड़ी से लकीरें खींच रही थी। उसकी नाक में सोने की बाली जैसी नथ थी और कम उम्र चेहरे पे सोच का अंसर था। उससे भी पजामा ज़रा ऊपर फोल्ड करके पैर पानी में डुबो रखे थे।
मगर
लड़के ने कदे फिक्रमंदी से चेहरा उठाकर उसे देखा।
मूसा अलैहिस्सलाम तो पैगंबर थे ना, इतने बहादुर और अच्छे, फिर वो फ़िरौन के पास अकेले क्यों नहीं गए? उन्होंने क्यों कहा कि उन्होंने हारून को साथ लेकर जाना है? क्या उनकी ज़ुबान में वाकई लकनत थी?
अरे नहीं, लड़की ने दाएं बाएं गर्दन हिलाई। अंबिया जो होते हैं ना saadi, वो मासूम और अयूब से पाक होते हैं। ये अकीदा अगर तुम्हारा दुरुस्त नहीं तो तुम मुसलमान नहीं हो सकते। उनकी ज़ुबान में कोई लकनत नहीं थी। ये सिर्फ इसराइलियत की वो रिवायतें हैं जिनको मुसलमान मुसफ़रीन बगैर किसी सबूत या दलील के कोट करते रहते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में लकनत नहीं थी, वो सिर्फ बहुत फसीह नहीं थे और उनके भाई हारून ज़्यादा अच्छा बोल सकते थे।
तो क्या सिर्फ इसलिए वो लेकर गए अपने भाई को अपने साथ?
लड़की ने कंकर पानी में उछालते पूछा था। हाँ, और इसलिए भी कि जो सपोर्ट उन्हें चाहिए थी वो उनको अपने भाई से ही मिल सकती थी, क्योंकि हर इंसान अपने भाई का रखवाला होता है। दूसरा कंकर फेंकता उसका हाथ रुका। वो ठहर कर उस लड़की को देखने लगा।
मगर मेरा तो कोई भाई नहीं है, फिर मेरा कीपर कौन होगा?
वो लड़की हल्का सा हंसी, फिर बाजू उसके कंधे की गिर्द फैलाकर उसके करीब चेहरा करके बोली, तुम्हारी कीपर मैं हूँ। मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूँगी, हमेशा।
आवाज़ें मध्यम होती गई। चश्मे का मंजर वक्त के आसमानों में खुलता गया, खुलता गया और टेबल पर लेटे मरीज़ की बंद आंखों के पीछे अंधेरा छाने लगा। जिससे पहले भी कई अहद वफा टूटे हैं, उसी दुराहे पे चुपचाप खड़ा रह जाओ। बाहर रात गहरी हो रही थी, स्याह और खौफनाक। ऐसे में सड़क किनारे खड़ी गाड़ी की पिछली सीट पे बैठा hashim कारदार फिक्रमंदी से बंद आंखें मल रहा था। जब दूसरा दरवाज़ा खुला, उससे चौंक कर चेहरा उठाया, खावर अंदर बैठ रहा था।
कैसा है वो?
hashim ने बेकरारी से उसका चेहरा खोजा। खावर ने गहरी सांस ली।
अच्छी खबर नहीं है।
hashim का दिल डूब कर उभरा, आंखों में कर्ब सा उतरने लगा।
क्या वो मर जाएगा?
अल्फाज कहना भी तकलीफ देता। और ने गोया मलामत से उसे देखा।
खबर यह है कि वो बच जाएगा और मेरा ख्याल है ये हमारे लिए अच्छी खबर नहीं है। वो बच जाएगा।
वो एकदम सीधा होकर बैठा।
जी, मैंने मालूम किया है। एक गोली कंधे में लगी है, दूसरी पेट में और तीसरी टांग में। कोई भी गोली मोहलक नहीं साबित होगी। नौशीरवां का निशाना अच्छा है, मगर जाहिर है वो ड्रग्स के ज़ेर असर थे और गुस्से में भी, इसलिए
उसे तासुब से सर झटका।
वो वो बच जाएगा ना?
hashim ने बेचैनी से बात काटी।
जी, मैं लिख कर दे सकता हूँ, वो बच जाएगा और अगले दो तीन घंटों में होश में आकर सबको सब कुछ बता देगा। उसे किसने गोली मारी थी और सिर्फ यही नहीं, वो ये भी बताएगा कि हमने और क्या क्या किया है।
बरमी से वो कह रहा था। hashim ने तकलीफ से आंखें मीच लीं। चंद लम्हे कार में खामोशी छाई रही, गहरा सुकूत।
हो सकता है वो ना बताए।
hashim ने तिनके का सहारा लेने की कोशिश की। खावर ने बेयकीनी से उसे देखा।
सर, मैं आपकी उस बच्चे के लिए फीलिंग्स की बहुत कदर करता हूँ, मगर माजरत के साथ वो आपके लिए ऐसी कोई फीलिंग्स नहीं रखता। होश में आते ही सब बक देगा और उसके बाद फारिस इतनी ही गोलियां नौशीरवां को मारेगा। क्या आपको लगता है वो लोग हमें छोड़ देंगे? तो फिर क्या करूं?
वो बेजार हुआ, मगर उस बेजारी में तकलीफ थी।
क्या मतलब क्या करें? हमें इस वक्त एक ही चीज़ करनी है। सर्जरी ख़त्म होते ही मेरा कोई लड़का उसे एक ज़रा से इंजेक्शन लगा देगा और हावर।
वो बेयकीनी से उसे देखता हो रहा था।
मैं saadi को नहीं मारूंगा। वो वो एक छोटा बच्चा है। आप कुछ मत करें, मैं करूंगा जो करना है। उसका मरना ज़रूरी। अगर तुमने उसे हाथ भी लगाए तो मैं खुदा की कसम तुम्हें अपने हाथों से गोली मार दूंगा।
उंगली उठाकर सुर्ख आंखों से उसे देखता वो इतनी सख्ती से बोला कि खावर टुकर टुकर उसका चेहरा देखने लगा।
You love the boy don't you?
खावर को अफसोस हुआ था। hashim ने सर झटका।
मैं कातिल हो सकता हूँ, मगर मैं दरिंदा नहीं हूँ जो उसको यूं मार दूँ।
नफ़ी में सर हिलाते वो खिड़की के बाहर देखने लगा।
ओके, और नौशीरवां का क्या होगा? मेरा ख्याल है इस वक्त आपको ये फैसला करना चाहिए कि आपको उन दोनों में से किससे ज़्यादा मोहब्बत है।
hashim ने सर सीट की पुश्त से टिकाकर आंखें तकलीफ से मूंद लीं। वो बहुत डिस्टर्ब नजर आ रहा था।
हावर ने कलाई पे बंधी घड़ी देखी, वक्त निकल रहा था।
तुम ठीक कह रहे हो, मुझे शेरों से कई गुना ज़्यादा मोहब्बत है। saadi को खामोश करवाना ज़रूरी है, ओके?
उससे अस्वात में सर हिलाया।
अब तुम वो करो जो मैं तुम्हें कहता जाऊँ।
हावर तवज्जो से सुनने लगा। बिछड़े लोग कभी भी लौट के नहीं आते दोस्त, बस वक्त यादों के कुछ निशान हुआ करते हैं। सफ़ेद राहदारी अभी तक खामोश थी। ज़ुमर हन्नूस उसी तरह खड़ी ऑपरेशन थिएटर के दरवाज़ों को देख रही थी। हनीन ज़मीन पे उकड़ू बैठी चेहरा हाथों के प्याले में गिराए दुआ मांग रही थी। फारिस मुखालिफ दीवार से कमर टिकाए एक घुटना मोड़े खड़ा था। इर्द गिर्द पुलिस एहलकार हर रोज़ पहरेदारी कर रहे थे। वर्दी में मलबूस सरमद शाह भी वहीं था, मगर एक हद से वो आगे नहीं बढ़ा था। बस फासले पे खड़ा एहतियात से फारिस को देख लेता, जो गाहे बगाहे उस पर एक तेज़ नज़र डालता था। उसे ज़ुमर से बात करने की कोशिश की तो फारिस ने सिर्फ हाथ उठाकर उससे रुक जाने का कहा और वो फ़ौरन पीछे हट गया। सरमद शाह वही एएसपी था जिससे Faris Ghazi को चार साल कबल गिरफ्तार किया था, जो फारिस के घर जाकर उसकी गाड़ी से मिलने वाली वारिस से जुड़ी चीज़ें उसे दिखाकर उस केस से अलहदा रहने की धमकी देकर आया था। और हवालात में तो उससे रोज़ की मुलाकात रहती थी और उस मुलाकात के निशान फारिस की कब्र पे आज तक मौजूद थे। कितने घंटे बीत चुके थे किसी को याद नहीं था। जब दरवाजे खुले तो सब उधर ही बढ़े। ज़ुमर सबसे आगे थी। वो कैसा है? उससे परेशानी से सर्जन का चेहरा देखते हुए पूछा था। आवाज़ उतनी ही हल्की थी कि बामुश्किल सुनाई देती थी।
आप फिक्र मत कीजिए, वो ठीक है, ऑपरेशन हो चुका है और अब वो स्टेबल है। कुछ देर तक उसे वार्ड में शिफ्ट कर देंगे।
क्या वो सिर्फ अल्फाज थे या कोई रूह थी जो उनमें फूंक दी गई थी? आना ने हाथ में चेहरा झुका लिया। उसकी हिचकियाँ सुनाई देने लगी थीं। फारिस ने निढाल से दीवार से कमर लगाकर आंखें बंद की और ज़ुमर वो बस यकटक डॉक्टर को देख रही थी। क्या मैं उससे मिल सकती हूँ?
एक दफ़ा वार्ड में शिफ्ट हो जाए तो आप मिल सकेंगी।
वो आगे बढ़ने लगे। ज़ुमर फ़ौरन उनके पीछे लपकी। कब कब शिफ्ट करेंगे वार्ड में?
बस थोड़ी देर तक।
ज़ुमर ने हल्के से अस्वात में सर हिला दिया। आना और फारिस के बरक्स उसके चेहरे पर इत्मीनान नहीं उतरा था। वो वहीं खड़ी बेचैन मुंतज़िर निगाहों से थिएटर के बंद दरवाज़ों को देखने लगी। काफ़ी देर बीत चुकी और वो saadi के बाहर लाने का इंतज़ार करते रहे। फारिस अब इधर उधर टहलता बार बार कलाई की घड़ी देख रहा था। हनीन गीला चेहरा साफ किए हल्का सा मुस्कुराती हुई अब खड़ी हुई थी। ज़ुमर वैसे ही गुमसुम दीवार से लगी थी। थिएटर के दरवाजे खुले और एक सिस्टर बाहर निकली तो फारिस उसकी तरफ लपका।
कब शिफ्ट करेंगे saadi को? उसे होश आ गया।
नर्स ने रुककर उसका चेहरा देखा। वो मरीज़ जिसको गोलियां लगी थी उसको तो शिफ्ट कर दिया गया है कब का।
फारिस के अबरू ताज्जुब से इकट्ठे हुए।
हम तब से यहीं खड़े हैं, उसे तो बाहर नहीं लाया गया।
अरे वो बैकडोर से लेकर गए हैं ना वार्ड में। उससे ओटी के दूसरे दरवाजे की सिमत इशारा किया जो कॉरिडोर का मोड़ मुड़ कर आता था, यहाँ से दिखाई न देता था। फारिस और हना मुड़कर उस तरफ देखने लगे। ज़ुमर बेचैनी से आगे बढ़ी। किस वार्ड में? प्लीज़ मुझे उस तरफ ले जाए। आइए। वो अपना काम छोड़कर आगे चल दी तो ज़ुमर उसके पीछे लपकी। फारिस और हनीन साथ साथ चलते पीछे आ रहे थे। ये इधर है आपका मरीज़। वार्ड में आकर नर्स से इधर उधर गर्दन घुमाई, आगे पीछे घूमी और दफातन ठहर गई। ज़ुमर ने चेहरा मोड़कर अतराफ में देखा। अजनबी चेहरे, गैर शनासा लोग। ओटी वन से जो बुलेट इंजरीज वाला मरीज़ डॉक्टर बुखारी ने भेजा है वो किधर है? वो किसी को रोक कर पूछ रही थी। ज़ुमर का चेहरा सर्द पड़ने लगा। उससे वीरान निगाहें उठाकर हनीन को देखा जो उतनी मुताज्जिब लग रही थी।
यहाँ तो कोई मरीज़ नहीं लाया गया।
क्या मतलब? मेरे सामने वार्ड बॉयज़ उसे लेकर गए थे। हर चीज़ स्लो मोशन में होती नजर आ रही थी।
कैसे गायब हो सकता है हमारा मरीज़? मैं तुम्हारी जान ले लूंगा अगर उसे कुछ हुआ तो।
वो गुस्से से उसकी तरफ लपका था और पसे मंजर में कोई कह रहा था। वो अभी कुछ देर पहले मैंने देखा था, दो वार्ड बॉयज़ स्ट्रेचर पे पेशेंट को ला रहे थे, मगर वो रिसेप्शन की तरफ जा रहे थे। उससे देखा फारिस उस तरफ भागा था, हाना भी पीछे थोड़ी थी। सवालात, हिसाब किताब, पुलिस एहलकारों की भाग दौड़। ज़ुमर उन सब में अजनबियों की तरह कदम कदम चलती गई, चलती गई, यहाँ तक कि रिसेप्शन हॉल सामने दिखाई देने लगा। फारिस तलखी और गुस्से से बाजू उठाकर दरवाजे की तरफ इशारा करता पुलिस ऑफिसर से कुछ कह रहा था। इर्द गिर्द अफरा तफरी सी मची थी। हनीन हैरान परेशान से गर्दन घुमाए आगे आस पास देख रही थी। उसे सुस्त कदमों से आते देखा तो दौड़कर उस तक आई। ये क्या हो रहा है? भाई कहाँ है? ज़ुमर ने खाली खाली नज़रों से उसे देखा। वो उसे ले गए हैं। उसकी आवाज़ किसी कुएं से आती सुनाई दी, हल्की सरगोशी की तरह। कौन कौन लेकर जा सकता है भाई को? ज़ुमर ने नफ़ी में गर्दन हिलाई। कौन है मुझे नहीं पता, मगर ये वही हैं जिन्होंने उसको गोलियां मारी हैं। उसकी वीरान निगाहें फारिस पे जा ठहरी जो एक पुलिस एहलकार के हमराह तेज़ी से बाहर जाता दिखाई दे रहा था। ज़ुमर ने यासियत से सर झटका। वो हमारे बच्चे को हमारे हाथों से ले गए हैं और हम कुछ नहीं कर सके। वो हॉल के किनारे नस बेंच पे बैठ गई और सर दीवार से टिका दिया। हनीन जो अभी तक हैरान और परेशान खड़ी थी, एकदम से रोने लगी। पहले हल्की और फिर ऊंची आवाज़ में। उन दोनों का रद्द अमल देने का तरीका उतना ही मुख्तलिफ था जितनी वो खुद एक दूसरे से मुख्तलिफ थी। हर किसी के जलने का अपना अंदाज़ होता है। परवाने जितने भी जले मगर दिया नहीं होते। रात की स्याही ने सुबह की सफ़ेदी को जगह दी और नीलाहट भरा अंधेरा किसी कारदार पे उतरने लगा। नौशेरवां के कमरे के पर्दे हटे हुए थे। वो तेज़ एसी की ठंड में लिहाफ ताने सीने के बल सो रहा था। दफातन उससे करवट ली और चेहरा ऊपर हुआ तो बंद आंखों से मुंह बिगड़ा। कुछ सूंघा, धुआं, बू। वो आंखें चुंधिया कर इधर उधर देखता उठ बैठा। पलकें झपकाई, ज़रा बसारत वाज़ेह हुई तो उसके चेहरे पे शौक उभरा। मुंह ज़रा सा खुल गया। सामने सोफे पे hashim बैठा था। टांग पे टांग जमाए, कोनी सोफे की बाजू पे रखे वो सिगरेट उंगलियों में पकड़े मुंह से निकाल रहा था। धुएं का मरगोला सा लबों से निकला और ऊपर उठता गया। मेज़ पे शेरू की पिस्तौल के साथ उसके सिगरेट और मंशियात के पैकेट पड़े थे। एक पैकेट ताज़ा खोला गया लगता था। नौशीरवान की परेशान निगाहें वापस hashim के चेहरे तक उठती गई। वो खिड़की से बाहर देख रहा था और उसकी आंखें गीली थीं, नाक सुर्ख थी।
क्या वो मर गया?
उससे हल्के से पूछा। hashim ने चेहरा उसकी तरफ मोड़ा। उसकी गीली आंखों में गुलाबी रगें उभरी हुई न दिखाई देती थीं।
मैं उसे नहीं मार सकता था, इसलिए यहाँ से दूर भेज दिया है। बेफिक्र हो, वो अब किसी को कुछ नहीं बता सकता।
वो बोला तो आवाज़ ज़ुकाम ज़दा सी लगती थी।
पुलिस हमारी, अस्पताल का अमला हमारा, कानून हमारा। न तुम्हें किसी ने उस कॉलोनी में जाते देखा, न निकलते। अस्पताल में काफ़ी शोर डाला Faris ने, मगर अब थक हार कर वो लोग घर जा चुके हैं। अब जितना तलाश कर लें वो उन्हें नहीं मिलेगा। मुबारक हो नौशेरवां, तुम्हारे भाई ने हर दफ़ा की तरह इस बार भी तुम्हारा फैला कचरा समेट लिया है।
सिगरेट लबों तक ले जाते उससे तल्खी और तंज़ से मुस्कुराने की नाकाम कोशिश की, मगर उसकी नज़रों की मलामत नौशीरवान की आंखों में खफ़गी उतरी।
क्या वो अभी भी जिंदा है? आपने उसे क्यों बचाया? तुम फिक्र मत करो, तुम बस सो जाओ। स्टैनफोर्ड में मेरा एक प्रोफेसर था,
झुककर एशट्रे में सिगरेट का टुकड़ा मसला।
वो कहा करता था, कातलों में एक कदर मुश्तरक होती है, कत्ल करने के बाद उन पर नींद ज़रूर तारी होती है। मुजरिम को खोज लगाने के लिए हम पहले उसी जगह का तयन करते हैं जहां वो जाकर सोया हो था। तुम भी सो जाओ, क्योंकि ये आखिरी पुरसुकून नींद है जो तुम्हें मिलेगी। आप इतने अपसेट क्यों हैं? एक बंदा मारने से कौन सी क़यामत आ जाती है? आपने भी तो।
हद्दे अदब था कि बेज़ारी से कहते कहते वो रुक गया।
कत्ल छोटी बात नहीं होती नौशेरवां।
वो मलामती नज़रों से उसे देखते गीली आवाज़ से बोला था।
मैं कारदार हूँ, मुझे कोई पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती। चंद दिन बाद में सब उसे भूल जाएंगे। किसी का मरा हुआ बच्चा भी पैदा हो तो वो उसे नहीं भूलता। तुम कहते हो वो उसे भूल जाएंगे। क्या आपने दो लोग नहीं मारे थे? क्या हुआ? कुछ भी नहीं। हाँ, सारा कसूर मेरा है। गलत किया मैंने तुम्हें बताकर।
गुस्से और दुख से कहते उसे सिगरेट खिड़की की तरफ फेंका।
वो दो लोग मेरे कुछ नहीं लगते थे। वो दो अच्छे मगर आम से लोग थे। तुमने नौशेरू उस पर गोली चलाई जो उनके ख़ानदान का हीरो था। अभी वो शौक में है। चौबीस घंटों में शौक सदमे में बदलेगा और फिर गुस्से में वो उसे ढूंढेंगे और उसके मारने वाले को भी। मगर तुम बेफिक्र हो, तुम्हारा भाई है ना, तुम्हें बचा लेगा हमेशा की तरह।
उसने ज़ुकाम ज़दा अंदाज में सांस नाक से अंदर खींचा।
आपको वो इतना पसंद है क्या?
नौशीरवां खफगी से चेहरा झुकाए बड़बड़ाया।
जवाब में hashim ने मेज़ पर रखे बड़े साइज़ के फोटोग्राफ उठाकर उसकी तरफ उछाले। सारी तस्वीरें बेड और फर्श पे गिर गईं।
ये देखो, तुमने कैसे उसके चेहरे पे मारा है। तीन गोलियां मारने के बाद भी तुमने उसे मारा। वो इंसान का बच्चा था नौशिरवा, ऐसे तो कोई जानवर को भी नहीं मारता।
दुख और गुस्से से उसने शेरू को मलामत किया। वो मुंह में कुछ बड़बड़ा कर रह गया।
खैर, ये सब अब हमारा मसला नहीं है। मैं यहाँ सिर्फ एक सवाल का जवाब लेने बैठा हूँ।
शेरू ने चौंक कर उसे देखा। वो अब ज़रा खुद को संभालते हुए संजीदगी से उसको देखते कह रहा था।
तुमने मुझे बताया कि कैसे तुम उसके पीछे गए, उसको तीन गोलियां मारी और वापस आ गए। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक भी उसको तीन गोलियां ही लगी हैं, मगर नौशिरवां कारदार, मैं जानता हूँ कि ये पूरा सच नहीं है। मैं समझा नहीं।
शेरू के तासुरात बदले, रंग फीका पड़ा।
तुमने मुझसे कुछ छुपाया है और अब तुम मुझे बिल्कुल साफ साफ बताओगे।
कहते हुए उससे पिस्तौल का मैगजीन निकाल कर शेरू के सामने किया। बेड पे पैर ऊपर करके बैठे नौशिरवान ने थूक निकला।
ये जी फोर्टी वन है, इसके मैगजीन में तेरह गोलियां होती हैं। तुम मैगजीन भरे बगैर तो गए नहीं होगे। सो अगर तेरह में से तीन गोलियां तुमने saadi को मारी हैं तो बाकी कितनी बचनी चाहिए? दस।
शेरू की आवाज़ हल्की थी।
मगर इसमें सात गोलियां हैं और अगर तुमने मुझे ना बताया कि वो बाकी की तीन गोलियां कहाँ गई तो खुदा की कसम नौशिरवा, मैं ये सातों गोलियां तुम्हारे सर में उतार दूंगा।
वो जिस सर चबा चबा कर उससे घूर कर बोला था। नौशिरवान के पास पसपाई के सिवा कोई चारा ना था।
जब मैंने तीसरी गोली मारकर उसका फ़ोन उठाया और जाने लगा तो
कहने के साथ उसकी निगाहों के सामने वही खौफनाक मंजर फिर से ताज़ा हुआ। वो अंधेरे पोर्च में खड़ा था। उसके कदमों में खून में लथपथ saadi गिरा पड़ा था। आगाही उसके दिमाग को चढ़ी कोकेन हिरन करने लगी थी। वो तेज़ी से झुका, saadi का मोबाइल उठाया जिसमें खून के महज चंद कतरे लगे थे और उसे जेब में डाले मुड़ गया। अब उसे जल्द से जल्द यहाँ से निकलना था। तभी जबकि वो मुड़ने लगा था, उससे वो आवाज़ सुनी। ज़ेरे तामीर घर के अंदर से कोई खटका हुआ था। किसी बिल्ली के बच्चे की सी आवाज़ हल्की सी करा। वो चौंक कर वापस घूमा। अंधेरे में आंखें सुखेड़ कर देखा।
ए, कौन है उधर?
पिस्तौल सीधा ताने वो एहतियात से कदम कदम चलता घर के अंदरूनी हिस्से तक आया। वहाँ खूब अंधेरा था।
कौन है बोलो?
उससे पुकारा मगर खामोशी छाई रही। मगर वहाँ कोने में कोई हरकत सी हुई। वो कोई हेवला सा था जो हरकत कर रहा था। नौशिरवान ने पिस्तौल तान कर यके बाद दीगरे फायर किया, फिर करीब आया। मोबाइल की स्क्रीन रोशन करके उस तरफ डाली। वो सीमेंट का एक खाली पेपर बैग था जो सीढ़ियों के साथ गिरा था। वो सर झटक कर मुड़ा और बाहर आया। saadi हनूज़ वहीं गिरा पड़ा था। वो एक मुतनफ़्फ़र निगाह उस पर डालकर गेट की तरफ बढ़ा, मगर किसी एहसास के तहत उससे गर्दन मुड़ी।
बिना दरवाज़ों के उस घर के ढांचे की कच्ची पक्की सीढ़ियों के ऊपर कोई साया गुम हुआ। उसी वक्त पसे मंज़र में पुलिस के सायरन बजने लगे। वो तेज़ी से बाहर को दौड़ा। चंद मिनट बाद वो बाखैरियत काफ़ी दूर खड़ी अपनी कार तक आ चुका था।
मुझे श्योर नहीं है, मगर शायद वहाँ कोई था, शायद नहीं था।
अपने कमरे में बैठे सर झुकाए नौशीरवान कह रहा था। hashim एकदम उठा, सारा नशा हिरन हुआ।
क्या उसने पिछले कत्लों का हवाला दिया? मेरा नाम लेकर कुछ कहा? हाँ, बहुत कुछ बोला था उसने। वो फिर जाहिर है वहाँ कोई था और वो जानता था कि वहाँ कौन है। ओ मेरे खुदा,
बेख्तियार उससे माथे कुछ हुआ।
तुम्हें किसी ने गोली चलाते देखा है, यानी कि अब मौके का गवाह भी मौजूद है। लानत है तुम पे नौशीरवां।
गुस्से और परेशानी से सर झटक कर उससे इधर उधर देखा।
तुम्हारा पासपोर्ट कहाँ है मुझे दो और अपना सामान तैयार करो। तुम अभी इसी वक्त इस मुल्क से बाहर जा रहे हो। तुम इस वक्त के वक्त भी मुल्क में नहीं थे। मैं पासपोर्ट पे बैक डेट की एग्जिट स्टैंप लगवा दूंगा। पासपोर्ट लाओ जल्दी।
आखिर में वो गुस्से से चिल्लाया तो नौशीरवान तेज़ी से बिस्तर से उठा और अलमारी की तरफ लपका। इन चंद घंटों में पहली दफ़ा उससे एहसास हुआ था कि वो क्या कर चुका है।